ठीक है, आइए फियर ऑफ वाटर क्या कहते हैं? माइक्रोफोबिया, बिब्लियोफोबिया, हाइड्रोफोबिया, बोटानोफोबिया। बताइए। फियर ऑफ वाटर, पानी से डर। अब इसको हम हाइड्रोफोबिया भी कहते हैं, इसको हम एक्वाफोबिया भी कहते हैं। ठीक है, हाइड्रो और एक्वा ये दोनों ही वर्ड्स है ना। हाइड्रो ले लीजिए, एक्वा ले लीजिए, ये दोनों ही वर्ड्स क्या है? ये दोनों ही वर्ड्स तो पानी को रेफर करते हैं, वाटर। ठीक है, तो हाइड्रोफोबिया, एक्वाफोबिया ये दोनों ही वर्ड्स पानी से डर है। माइक्रोफोबिया, माइक्रो का मतलब छोटे, छोटी, तो छोटी छोटी चीजों से जो डर लगता है वो माइक्रोफोबिया है। बिब्लियोफोबिया, बिब्ली मतलब किताब, किताबों से डर, तो पढ़ने से डरते हैं ना, किताबों से जिनको डर लगता है। बोटानोफोबिया, पेड़ पौधों से डर। सही है, क्लियर एकदम? पेड़ पौधों से डर इज बोटानोफोबिया। चलिए नेक्स्ट आपके सामने मैं पूरे सोल्यूशंस के साथ पीडीएफ्स आपको दूँगी टेलीग्राम पे। ठीक है, आइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम का, और अगर चैट बॉक्स को आप टॉप पे देखोगे तो वहाँ पर भी आपको पिन किया हुआ लिंक मिल जाएगा। ठीक है, learning and producing beautiful handwriting, बताओ इसको क्या कहते हैं? ये प्रीवियस ईयर में सीपीओ 2023 टीयर 1 में पूछे गए सवाल हैं। बताइए सभी लोग, जल्दी से बता दीजिए। देखा सबने? ठीक है, क्या हो जाएगा? कैलीग्राफी। सुंदर हैंडराइटिंग लिखने की जो कला होती है उसको हम कहते हैं कैलीग्राफी। ठीक है, डेमोग्राफी एक रूट वर्ड है डीईएम, जिसका मतलब होता है पीपल। तो पॉपुलेशन की जो स्टडी होती है, लोगों की जो स्टडी होती है, इसको बोला जाता है डेमोग्राफी। लेक्सिकोग्राफी, लेक्सिकोग्राफी है डिक्शनरी लिखने की कला, the art of writing dictionaries. And graphology, graphology होती है लोगों की पर्सनालिटी के बारे में जानना बेस्ड ऑन देयर हैंडराइटिंग्स। ग्राफ का मतलब ही लिखना, तो लोग क्या किस तरीके से लिख रहे हैं, उनकी हैंडराइटिंग कैसी है, इसके बेसिस पे उनके पर्सनालिटी ट्रेट की स्टडी करना, दैट इज ग्राफोलॉजी। ठीक है, all the meanings will be included in your PDF free of cost. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? Indifferent to pain and pleasure, she never complained. Indifferent to pain and pleasure ये होता कौन है, जल्दी से बताओ। स्टोइक, एमेच्योर, हिपोक्रेट या फिर वर्सेटाइल, जल्दी से बताइए।
कौन होता है ये? ये होता है स्टोइक। इसको ना गम का पता चलता है ना खुशी, इसको कुछ फील ही नहीं होता, ये स्टोइक है। एमेच्योर बिल्कुल नया नया है, इसके अंदर कोई खास एक्सपीरियंस नहीं है, ये चीजों को बस मजे के लिए कर रहा है, ठीक है, एज ए प्रोफेशन नहीं करता है। हिपोक्रेट, कहता कुछ और है करता कुछ और है, है ना, बोल रहे हैं, नारा लगा रहे हैं सेव एनिमल सेव लाइफ्स, है ना, और खा रहे हैं बैठ के नॉनवेज और बैग लिए हैं लेदर का, हो गया save animal save lives. Hypocrites हैं सारे के सारे। और वर्सेटाइल वो होता है जो खुद को बहुत सी चीजों में ढाल लेता है, बहुत से टैलेंट्स होते हैं इसके अंदर, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे सीधा सीधा हो गया है क्या, स्टोइक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना, वर्किंग और operating quickly and effectively in an organised way, बहुत अच्छी तरीके से ऑर्गेनाइज तरीके से काम करने को क्या कहा जाता है, बताइए। एक्सेलेंट, एक्सटेंसिव, इफ्यूजिव या फिर एफिशिएंट। इसको कहा जाता है एफिशिएंट। बोलते ना बहुत ही एफिशिएंटली काम कर रहा है बंदा, बहुत इफेक्टिव वे में काम कर रहा है, एफिशिएंट होता है। एक्सेलेंट का मतलब very good of high quality. Extensive का मतलब क्या होता है, जो चीज बहुत वाइड रेंज में फैली हुई है, ठीक है। और रिफ्यूजिव का मतलब है कि बंदे का खुद पे इमोशंस पे ही कोई कंट्रोल नहीं है, बस अपने इमोशंस को बयां कर रहा है विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शन। यहाँ पे आंसर क्या हो गया, answer will be option number four, that is efficient, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बताइए, capacity for being useful for some purpose. अगर कोई चीज यूजफुल है तो उसको आप क्या कहते हो, जल्दी से बताइए। किसी चीज का यूजफुल होना क्या कहलाता है मेरे दोस्त? किसी चीज का यूजफुल होना क्या कहलाता है? यूटिलिटी। यूटिलिटी बिल्कुल सही है, इट इज कॉल्ड यूटिलिटी, ठीक है। गेन का मतलब क्या, आपने क्या हासिल किया, दैट्स योर गेन। एड का मतलब होता है मदद और वेस्ट का मतलब है चीजों को बर्बाद करना, वेस्ट करना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, the study of the human mind. Human mind की जो स्टडी होती है, साइकोलॉजी, एपिडेमियोलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी। जल्दी जल्दी से ह्यूमन माइंड की, गाइस आप लोग क्लास को लाइक भी कर दीजिएगा अगर आप लोग को समझ में आ रही है, and if you guys want this 10 minute show to keep continuing.
चलिए क्या हो जाएगा? साइकोलॉजी, बिल्कुल सही है। साइकोलॉजी होती है ह्यूमन माइंड की स्टडी, ठीक है। फिर एपिडेमियोलॉजी, एपिडमो, एपिड, एपिडेमिक सुना है, तो किस तरीके से बीमारियाँ ह्यूमन पॉपुलेशन में फैल रही हैं, इसकी जो स्टडी होती है वो होती है एपिडेमियोलॉजी, ठीक है। एंथ्रोपोलॉजी, ह्यूमन सोसाइटीज कैसी थी, किस तरीके से डेवलप हुई एंड ऑल दैट। माइक्रोबायोलॉजी, बहुत छोटे छोटे जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनकी स्टडी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बताना, study of science of insects, कीड़े मकोड़ों की स्टडी क्या कहलाती है? स्पीड अप गाइस, तेजी से, कमेंट सेक्शन बहुत धीमे चल रहा है, ऐसे कैसे काम चलेगा दोस्त? दस मिनट तो हो नहीं पाएँगे ना ऐसे, जल्दी से, दस मिनट में सारे वर्ड्स नहीं हो पाएँगे। एंथ्रोपोलॉजी नहीं, इसको हम कहते हैं एंटोमोलॉजी। एंथ्रोपोलॉजी अभी बताया, ह्यूमन सोसाइटीज और की स्टडी जो होती है। माइक्रोबायोलॉजी छोटे छोटे ऑर्गेनिजम्स की स्टडी, और इकोलॉजी होती है कि जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं और जो एनवायरनमेंट है उनके बीच का जो बॉन्ड है, उनके बीच के रिलेशनशिप की स्टडी इकोलॉजी कहलाती है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, कीपर और कस्टडियन ऑफ अ म्यूजियम, किसी म्यूजियम का जो रखवाला होता है वो शॉफर है, कैलीग्राफर है, क्यूरेटर है या फिर कार्टोग्राफर है। ये सवाल बहुत पूछा जाता है, एक सेकंड में आंसर देना पड़ेगा। ये कौन कहलाता है? ये होता है क्यूरेटर। कार्टोग्राफर जानते हो कौन है? कार्टोग्राफर होता है जो मैप्स ड्रॉ करता है। कैलीग्राफर ये अच्छी हैंडराइटिंग में लिखता है, और शॉफर कौन होता है? किसी की गाड़ी चलाने वाला, किसी का पर्सनल ड्राइवर शॉफर कहलाता है। सही है। चलिए next question, one who settles in another country, किसी दूसरे देश में जाकर जो सेटल हो जाए, इमिग्रेंट, ट्रैवलर, रेसिडेंट, रिफ्यूजी, बताइए किसी दूसरे देश में जो जाकर सेटल हो जाता है वो कौन कहलाता है? सब लोग बताओ। इमिग्रेंट, ट्रैवलर तो बस घूमता है इधर उधर, रेसिडेंट कहीं का निवासी, और रिफ्यूजी होता है जो कहीं पर शरण लेता है जाकर, कहीं पर भागकर जाकर शरण लेने वाला रिफ्यूजी है, ठीक है। आखिरी सवाल, a person who believes that God does not exist, जो भगवान के होने पे भरोसा नहीं करता वो कौन है? वो एथियस्ट है, हेडोनिस्टिक है, एपिक्योरियन है या फिर फैनेटिक है? जल्दी से बताइए ये है कौन? एथियस्ट, हेडोनिस्टिक, एपिक्योरियन या फिर फैनेटिक? एथियस्ट होता है, बिल्कुल सही है। हेडोनिस्टिक वो होता है जिसको लगता है कि भाई सारे मजे लूट लो, जीने के हैं चार दिन बाकी हैं बेकार दिन, ये प्लेजर सीकर है। एपिक्योरियन शौकीन टाइप का इंसान, खाने पीने का शौकीन, अच्छा खाना अच्छा पीना। एंड फैनेटिक होता है कट्टर, इसके रिलीजियस बिलीफ्स बहुत ही ज्यादा एक्सट्रीम और वायलेंट होते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, आंसर आप देंगे कमेंट बॉक्स में विद फुल एनर्जी, ठीक है। आइए पहला सवाल है आपके सामने, हैपनिंग रिपीटेडली, जल्दी से बताइए। दस मिनट का टाइमर तो लगा ही लूं। हैपनिंग रिपीटेडली, जल्दी से बताइए। Speed up guys. Happening repeatedly, जो चीज बार बार होती है उसको हम क्या कहते हैं? बार बार होने वाली चीज को कहा जाता है क्या? रैपोर्ट, रिक्यू, रिकरेंट, रिक्यूपरेट, रिग्रेशन, क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है रिकरेंट। हाँ जी, रिकरेंट कहा जाता है। रिपोर्ट का मतलब क्या है? लोगों के बीच में दोस्ती है, एक जो हार्मोनियस रिलेशनशिप होती है वो कहलाती है रैपोर्ट, ठीक है। रिक्यूपरेट का मतलब है क्या? अपनी हेल्थ वापस से गेन करना। आप अपनी हेल्थ वापस से गेन कर रहे हैं कोई इंजरी या लॉस के बाद, ठीक है। और रिग्रेशन का मतलब होता है पुरानी स्टेट में वापस लौटना, दैट इज रिग्रेशन। तो सारे वर्ड्स होपफुली आपको क्लियर है। मैं आपको ऐसे सोल्यूशंस के साथ यहाँ पर दूंगी, ठीक है। एक सेकेंड रुक जाइएगा, आई थिंक ये थोड़ा सा ब्लर्ड दिख रहा है, मैं इसको क्लियर कर दूं, है ना। एक सेकेंड बस रुक जाइए आप लोग। आई थिंक इट्स क्लियर। वो वाइट की वजह से अच्छा मुझे ब्लर लग रहा था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, बताओ। वो लाइट कलर की वजह से मुझे लग रहा है ब्लर्ड। क्रिटिसाइज समवन, किसी को बुरी तरीके से क्रिटिसाइज कर देना, इसको हम क्या कहते हैं? रेमन्स्ट्रेट, चैस्टिसाइज, स्कॉफ या फिर रेट। बुरी तरीके से किसी को क्रिटिसाइज करना, क्या बोलती जनता? स्पीड अप, क्लास को लाइक करते हुए चलो। बुरी तरीके से क्रिटिसाइज करना किसी को, चैस्टाइज, बिल्कुल सही है। रेमन्स्ट्रेट का मतलब ही होता है प्रोटेस्ट करना, बहुत ही फोर्सफुल मैनर में जो प्रोटेस्टिंग होती है इसको हम रेमन्स्ट्रेट कहते हैं। स्कॉफ का मतलब क्या है? आप किसी को मॉक, मजाक उड़ा रहे हैं, मॉक करना, मजाक उड़ाना। और रेट का मतलब तो आप जानते ही हो, इवैल्यूएट करना, बोलते ना मैं इसको रेट करूंगा फाइव स्टार रेटिंग करूंगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, बताना। कहता है huge fire for celebration, huge fire for celebration, bonfire, campaign, agenda, cross fire, इसको हम क्या कहते हैं? सेलिब्रेशन के लिए जो आग जलाई जाती है उसको क्या कहा जाता है? बॉनफायर कहा जाता है, है ना। कैंपेन किसी स्पेसिफिक मोटिव के लिए होता है ना, कुछ एफर्ट्स लोग कर रहे हैं एक स्पेसिफिक गोल के लिए, दैट इज कैंपेन। एजेंडा भी एक समझ लीजिए लिस्ट ऑफ थिंग्स है जो किसी मीटिंग वगैरह में आप डिस्कस करोगे। और क्रॉस फायर का मतलब क्या होता है? जहां पर एक ऐसी सिचुएशन, मतलब जहां पर दो टीम्स एक दूसरे के आमने सामने हो जाती है, बहसबाजी हो रही है या युद्ध हो जाए, क्रॉस फायर हो वो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बताना।
कहता है to make a low continuous vibratory sound expressing contentment of a cat. Basically बिल्ली साउंड निकालती है ये वाला, जब वो सेटिस्फाइड होती है तो वो क्या करती है, सेटिस्फैक्शन में जो साउंड बिल्ली निकालती है वो मियाओ नहीं होता, वो पी यू डबल आर पुर होता है। दैट्स नॉट मियाओ। बिल्ली की नॉर्मल आवाज है मियाओ, दैट्स पुर। बस बी करती है, रोड शेयर करता है, ठीक है। मियाओ बिल्ली की नॉर्मल आवाज है। यहाँ पर देखो क्या कह रहा है, कॉन्टिन्यूअस वाइब्रेटरी साउंड, ठीक है। छोटी छोटी जो गुर्राने की धीरे धीरे आवाज आती है, गुर्राना हम नहीं कहेंगे क्योंकि बिल्ली कर रही है, इतनी तेज नहीं आती, ठीक है। नेक्स्ट बताना, minimum people needed for a meeting, इसके लिए एक शब्द यूज होता है, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, पूछे गए। फोरम, एडेंडम, डेकोरम, कोरम, मतलब इतने लोग जब कम से कम होंगे तभी कोई मीटिंग शुरू हो पाएगी। बताइए, फोरम, एडेंडम, डेकोरम, कोरम, सब लोग बताओ। फोरम का मतलब क्या है? प्लेटफॉर्म फॉर डिस्कशन, ठीक है, प्लेस या प्लेटफॉर्म जहां पर डिस्कशन हो सकता है उसको हम कहते हैं फोरम, ठीक है। अडेंडम, किसी डॉक्यूमेंट में एक एडिशन करना, ये उसमें एडेंडम होता है। डेकोरम का मतलब है कि कहीं पर सेनिटी, कहीं का माहौल, वहां का एटिकेट या मैनर्स, ठीक है। और कोरम होते हैं वो मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर्स, है ना, जो रिक्वायर्ड होते हैं किसी मीटिंग को करने के लिए। So right answer is quorum, option number 4। Done है, quorum is the right answer. अगला वर्ड देखेंगे हम, कहता है no longer used because something new has been invented. कोई चीज अब जो इस्तेमाल नहीं होती क्योंकि नई चीज आ गई है, तो अब ये चीज पुरानी हो गई है। इस पुरानी चीज को हम क्या कहते हैं, जरा बताना सब लोग। हम्म, जल्दी से। एंशियंट तो प्राचीन है, बहुत पुराना है। ऑब्सोलीट वो चीज होती है जिसका आपको इस्तेमाल नहीं होता क्योंकि नई चीज इन्वेंट हो गई है। So the right answer is obsolete. Classic वो चीज है जो बहुत पुराने समय से बहुत हाईएस्ट क्वालिटी की कंसिडर करी जा रही है, ठीक है। और ऑर्नामेंटल सजावट से रिलेटेड है, ठीक है। तो आंसर सीधा सीधा हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। Detailed list of goods dispatched with quantity and price of the purchaser, invoice, ledger, sales या फिर receipt। बताइए जल्दी जल्दी से, क्या कहते हैं हम इसको? Detailed list of goods dispatch. आपने कोई सामान खरीदा है, आपके सामने से जो सेलर होगा वो आपको क्या भेजता है, उसकी इनवॉइस भेजता है। क्या हो जाएगा ये इनवॉइस भेजता है ना उसकी, बात समझ रहे हो?
ठीक है, बाकी सारे वर्ड्स, ये एक बेसिकली रिकॉर्ड होता है लेजर, आपने क्या क्या फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस किए हैं इसका। सेल्स का मतलब तो आप जानते हैं बिक्री, और रेसिट का मतलब होता है रसीद। डिटेल्ड स्टेटमेंट रेसिट नहीं होती है, वो इनवॉइस होती है। बार बार मैं कह रही हूँ, लोग बहुत गलती करते हैं और आपके गलती करने के लिए ही यहाँ पर ऑप्शन यहाँ पर रेसिट दिया गया है। ठीक है, तो इसमें बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट वन। क्लास को लाइक करते चलो, और जो पहली बार लोग हैं भाई वो फटाफट से चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। कहता है स्पोकन और done without any previous thought, मतलब कोई चीज एकदम धड़ल्ले से कर दी गई है बिना सोचे समझे, उसके बारे में कुछ ना सोचा गया है ना समझा गया है, इस चीज को हम क्या कहते हैं? इनॉग्रल, मेडन, एक्सटेम्परी या इनिशिएटिव। बताइए क्या कहा जाता है ऐसी चीज को? इनॉग्रल इनॉग्रेशन से बना है, पहली पहली शुरुआत करना किसी चीज की तो वो इनॉग्रल चीज होती है। मेडन का मतलब पहली स्पीच, जब पहली पहली कोई चीज होती है तो मेडन कहलाती है। बेसिकली मेडन स्पीच होती है पहली स्पीच। ठीक है, एक्सटेम्परी वो चीज होती है जो बिल्कुल भी तैयार नहीं करी गई है, अचानक से हो गई है विदाउट एनी प्रिपरेशन। और इनिशिएटिव का मतलब होता है शुरुआत। बोलिए बात समझे? इनिशिएटिव बोले तो शुरुआत। डन। चलिए अगला सवाल क्या कहता, a place where coins are made, जहां पर सिक्के बनते हैं वो प्लेस होती है ट्रफ, पोस्ट ऑफिस, ग्रोव या फिर मिंट। जहां पर सिक्के बनते हैं जल्दी से बताइए, वो प्लेस होती है मिंट। ठीक है, सिक्के जहां पर बने वो प्लेस मिंट है। T R O U G H, trough जानते हो, बड़ा सा कंटेनर टाइप का होता है, इसमें फूड वगैरह रखा जाता है, वो जानवरों को हो का हो बेसिकली, है ना, तो फूड रखने वाला कंटेनर है ये। पोस्ट ऑफिस तो आप जानते ही हैं। और ग्रोव होता है झुंड में पेड़ों का लगा होना, ग्रुप ऑफ ट्रीज, पेड़ों का ग्रुप या पेड़ों का झुंड। सही है, ठीक है, इसको हम कहते हैं। आखिरी सवाल और चार वर्ड्स हैं आपकी स्क्रीन पे। Something of monstrous size, bulk, Amazon, heavy weight या फिर बेहीमॉथ। जल्दी से बताइए, आखिरी सवाल है आज का। बहुत बड़ा, बहुत ह्यूज, एक सेकंड में आंसर कर सकते हो आप। बहुत बड़ा या बहुत ह्यूज, इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम बताइए, we call it bulk, Amazon, heavy weight, behemoth. इसको हम बेहीमॉथ कहते हैं। बहुत बड़ा बोले तो बेहीमॉथ, ठीक है।
यस, अमेज़न एक बहुत ही टॉल फिट वुमन और strong, tall fit strong women, mythical है बेसिकली। और हैवी वेट मतलब भारी और बल्क का मतलब भी भारी होता है। एक वर्ड दिया है dreadful, pleasant, frightening, random, impossible. जल्दी से बताइए, प्लीजेंट, फ्राइटनिंग, रैंडम, इम्पॉसिबल, क्या हो जाएगा आंसर? ड्रेडफुल का मतलब क्या है? ड्रेडफुल का मतलब होता है वेरी अनप्लीजेंट, बहुत बेकार, समथिंग जो चीज आपको अच्छी ही ना लगे, बेकार लगे, उस चीज को ड्रेडफुल बोला जाता है। तो अगर हमसे सिनोनिम पूछ रहा है pleasant, frightening, random, impossible, answer क्या हो जाएगा? फ्राइटनिंग, जिस चीज को देखकर डर लगे, खराब चीज को तो देखकर डर लगता है, है ना? तो answer is option number B. सही है, सिनोनिम है, मतलब सेम मीनिंग नहीं है, सिमिलर है, राइट। चलो नेक्स्ट चलते हैं अगले सवाल की तरफ। इस तरीके से सॉल्यूशंस आपको दिए जाएँगे, इसलिए कुछ नोट मत करिए, सिर्फ यहाँ पे आंसर दीजिए पूरे अपना दिमाग खोलकर। आइए, site, location, site, site, captivate, 50 words यहीं सीख कर जाओगे। एस आई टी ई साइट, बताइए। सिनोनिम पूछ रहा है दोस्त, कोई ऐसी प्लेस, हाँ जी, कोई ऐसी प्लेस जहाँ पर कोई कंस्ट्रक्शन वगैरह चल रहा है, उस प्लेस को ही तो बोला जाता है साइट, है ना, कि साइट पे जा रहे हैं, जहाँ पर कंस्ट्रक्शन एंड ऑल चले, बस वही तो है साइट। लोकेशन ही आंसर हो जाएगा। इस साइट का मतलब होता है आपकी नजरें, आपकी नजर, एबिलिटी टू सी। साइट का मतलब कुछ कहना, to state something, to speak something. और कैप्टिवेट का मतलब क्या होता है? किसी को अट्रैक्ट करना, इंचैंट करना, मंत्रमुग्ध कर देना। ठीक है, चलिए आगे चला जाए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। ये लीजिए अगला सवाल, कहता है haphazard, unpredictable, lucid, destroy, happen. क्या हो जाएगा? Haphazard. Speed up people, speed up, जल्दी जल्दी से आंसर बताइए। हैपहज़र्ड क्या मतलब है? हम्म, जब कोई चीज आप हैपहज़र्ड मैनर में कर रहे हैं, मतलब बहुत ही क्लमजिली, बहुत ही अस्त व्यस्त तरीके से कर रहे हैं, कोई प्रॉपर उसका मैनर नहीं है, कोई वे नहीं है, कोई ऑर्गेनाइजेशन है, बस ऐसे ही कर दे रहे हो उल्टे सीधे तरीके से, हैपहज़र्ड मैनर। तो इसका अगर हमको उल्टा नहीं, हमको सिनोनिम बताना है तो हो जाएगा अनप्रिडिक्टेबल, मतलब कोई सर्टेनिटी ही नहीं है। ठीक है, ल्यूसिड का मतलब होता है बिल्कुल क्लियर, डिस्ट्रॉय का मतलब तहस नहस कर देना, और हैपन का मतलब किसी चीज का होना। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे। All 5 words are here, फटाफट से देंगे आंसर और एक बार करेंगे क्लास को सब लोग लाइक, जल्दी जल्दी से बताइए जरा।
जल्दी जल्दी से बताएँगे सभी लोग। Possible, flexible, susceptible, affable. Viable का मतलब क्या होता है? जल्दी से बताइए। वाइबल का मतलब पता है किसी को? कोई चीज हो सकती है, कोई चीज पॉसिबल है, बस इसी को हम कहते हैं वाइबल। तो आंसर हो जाएगा पॉसिबल। फ्लेक्सिबल वो चीज होती है जो चेंज हो सकती है। ससेप्टेबल, ससेप्टेबल का मतलब है कि कोई बहुत ज्यादा वल्नरेबल है, इसके ऊपर खतरा है, ये प्रभावित हो सकता है, ठीक है। और एफेबल का मतलब होता है फ्रेंडली, दोस्ताना। तो आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर वन, पॉसिबल। ठीक, चलो नेक्स्ट बताना भाई, क्या कहता? Captivate, captivate, imprison, repel, praise, enchant. जल्दी से बताओ। Imprison, repel, praise, enchant, captivate, जल्दी जल्दी से सब लोग बताइए क्या हो जाएगा। कैप्टिवेट का मतलब किसी को इतना अट्रैक्ट करना कि मतलब आप बस खो गया वो इंसान, वो भी क्या करना, बहुत ज्यादा अट्रैक्ट करना कि वो इंसान खो जाए, बस इसको हम कहते हैं कैप्टिवेट। और एन्चांट का भी तो मतलब यही होता है कि मतलब सामने वाला मंत्रमुग्ध हो गया है बिल्कुल, ठीक है। तो enchant is the right synonym here. Imprison का मतलब जेल में डालना, रिपेल का मतलब किसी कोई चीज इतनी अनप्लीजेंट है कि उसको देखकर दूर भागना, और प्रेस बोले तो तारीफ। सही है बिल्कुल, ऑलराइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगले पाँच वर्ड्स यहाँ पर हैं, imitate, attain, adapt, adept, mimic. सब लोग बताइए। इमिटेट, हम्म, किसी की नकल उतारना, इसको हम कहते हैं इमिटेट, नकल करना, ठीक है। अटेन का मतलब कुछ हासिल करना, अडेप्ट का मतलब है किसी चीज के अकॉर्डिंग खुद को ढाल लेना, अडेप्ट का मतलब है बहुत इंटेलिजेंट, क्लेवर, और मिमिक का मतलब कौन होता है? मिमिक जो किसी की नकल उतारता है, स्पेशली हंसाने के लिए, तो इसको हम कहते हैं मिमिक। तो नकल का सबसे ज्यादा सिमिलर यहाँ पर मिमिक ही तो है, है ना। किसी की आवाज बना के बोल रहे हैं, आप में से तो कुछ लोग हमको ही मिमिक करते होंगे घर पे, क्या Ananya मैम तो देखो ऐसे बोलती हैं, है ना, करना नहीं। तो मिमिक ही हो जाएगा यहाँ पर इमिटेट का सिनोनिम। डन है, सही। चलो थम्स अप देते जाओ, क्लास को करते जाया करो लाइक। <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन, समय बहुत कम है, जल्दी जल्दी बताइए। Benevolent, speed up, violent, kind, unkind, beneficial, जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा। कौन होता है बेनिवोलेंट? बहुत ही नेक इंसान। जो बेनिवोलेंट होता है वो बहुत ही नेक इंसान होता है, लोगों की मदद करता है, ठीक है। वॉयलेंट, काइंड, अनकाइंड, बेनिफिशियल, क्या हो जाएगा? काइंड हो जाएगा, दयालु। अनकाइंड तो इसका उल्टा, वॉयलेंट मतलब क्रूर इसका उल्टा, बेनिफिशियल मतलब जो चीज आपके लिए फायदेमंद है। सही है, ठीक। आगे देखिए जरा, अनइक्विवोकल बताओ जरा, अनइक्विवोकल सिनोनिम पूछ रहा है। अनइक्विवोकल का सिनोनिम पूछा जा रहा है यहाँ पे। अनइक्विवोकल का मतलब होता है जो चीज बिल्कुल क्लियर है, जिसमें कोई शक नहीं है, ठीक। इक्विवोकल इसका बिल्कुल उल्टा, जहां पर शक है, जहां पर दो तीन ओपिनियंस है। एम्बिग्यूअस भी बिल्कुल इसका उल्टा, जहां पर शक है, जहां पर दो तीन ओपिनियंस है। क्लियर का मतलब बिल्कुल साफ, और फेनाटिकल का मतलब होता है कट्टरपन, कट्टरपंथी, कट्टरपन, ठीक है। तो ये होता है जो अपने रिलीजन के लिए बहुत ज्यादा कट्टरता दिखाता है। सही है, ठीक है। चलिए, वेरी गुड, वेरी गुड। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर देखो जरा, ससेप्टेबल, डिस्कॉर्डेंट, रेस्पाइट, वल्नरेबल या फिर पेंसिव। आंसर बताइए फटाफट से। देखें भाई कौन देता सही जवाब यहाँ पर। क्या मतलब होता है ससेप्टेबल का मतलब क्या है? ससेप्टेबल का मतलब होता है जो जिसके ऊपर बहुत खतरा रहे, बहुत रिस्क रहे, उसी को हम कहते हैं ससेप्टेबल। तो डिस्कॉर्डेंट, रेस्पाइट, वल्नरेबल और पेंसिव में से आंसर क्या हो जाएगा? Answer will be, answer will be vulnerable. जिसके ऊपर खतरा रहे उसी को तो वल्नरेबल कहते हैं, ठीक है। डिस्कॉर्डेंट का मतलब क्या है कि लोग आपस में एक दूसरे से सहमत नहीं है। रेस्पाइट का मतलब भी नफरत, घृणा, ठीक है। और पेंसिव का मतलब क्या होता है? बहुत ही ज्यादा आप कह सकते हैं डीप थॉट, बहुत ज्यादा सोचना, इसको हम कहते हैं पेंसिव, ठीक है। आखिरी के पांच वर्ड्स आपकी स्क्रीन पे, एमिएबल, आर्केक, प्लेथोरा, फिलेंथ्रोपिस्ट या फिर फ्रेंडली। जल्दी से बताइए सब लोग।
एमिएबल का मतलब भी फ्रेंडली होता है और यहाँ पे तो फ्रेंडली ही साफ साफ लिखा है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। ठीक है, आर्केक, आर्केक का मतलब होता है कोई चीज पुरानी है, ओल्ड है। ठीक है, प्लेथोरा का मतलब बहुत ज्यादा, और फिलांथ्रोपिस्ट का मतलब होता है जो इंसानों की मदद करता है, इंसानों से प्यार करता है। फिल मतलब लव, एंथ्रोप मतलब ह्यूमंस, तो ह्यूमंस की प्यार करने वाला, ह्यूमंस की मदद करने वाला। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, देना शुरू करिए आंसर फटाफट से सब लोग। कहता है एफीमेरल, बताना जरा, देखो भाई क्या होगा। एफीमेरल कह रहा है, काफी लोगों ने आंसर दे दिया है, very good very good very good. Ephemeral होता क्या है? जो चीज बहुत कम समय के लिए चलती है, something that stays for a very short time, बहुत कम समय के लिए टिकने वाली चीज। Permanent, fleeting, transitory, evanescent. Evanescent कोई चीज बस आई और पुफ गायब, आई एंड पुफ मतलब गायब, ये सिनोनिम हो गया है। ट्रांजिटरी का मतलब जो चीज बहुत कम समय के लिए टिकती है, सिनोनिम है। फ्लीटिंग का मतलब जो चीज बहुत कम समय के लिए टिकती है, सिनोनिम है। परमानेंट का मतलब होता है जो चीज हमेशा के लिए रहे, परमानेंट है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। एंटोनिम पूछ रहा था, option number one is right. कोई दिक्कत इसमें किसी को? ऐसे मिलेगा आपको पीडीएफ। और गाइस कल है बीस तारीख और कल है एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट चैनल के ऊपर, एक ऐसा बैच जो आप में से सबकी समझ लीजिए एक लाइफ ट्रांसफॉर्मिंग बैच हो सकता है अगर आपने उसको सीरियस ले लिया है तो। तो कल से हमें यहाँ से शुरू तो मंडे को होगा, लेकिन कल पूरा प्लानिंग, पूरी स्ट्रैटेजी आप लोग के साथ यहाँ पर डिस्कस करी जाएगी। कल दोपहर तीन बजे रिमाइंडर सेट कर लेना, अपने सारे दोस्तों को बता देना, कल दोपहर तीन बजे एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट होने वाला है यहाँ पर English with Ananya के ऊपर। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर टू, इंसोलेंट। बताएँ भाई, इंसोलेंट। आपने सुना होगा एक वर्ड होता है बदतमीज, सुना है बदतमीज, बस इसी को हम कहते हैं इंसोलेंट। बदतमीज, मैनरलेस, इमोरल। ठीक, उल्टा पूछ रहा है। रिस्पेक्टफुल, रिस्पेक्टफुल सीधे सीधे जो इज्जतदार है, इज्जत देता है लोगों को। ठीक है, प्रूडेंट समझदार होता है, इम्प्यूडेंट भी बहुत रूड होता है, और डिसरिस्पेक्टफुल भी क्या होता है, डिसरिस्पेक्टफुल कौन होता है, जो इज्जत ना करे। तो, तो ये दोनों वर्ड तो इसके सिनोनिम्स हो गए थे, और ये ना सिनोनिम है ना एंटोनिम है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Exacerbate, aggravate, alleviate, intensify, escalate. बताइए जरा।
जल्दी से स्पीड में आंसर करना है और क्लास को लाइक करते हुए चलना है अगर क्लास आपको अच्छी लग रही है तो। अगर लग रहा है कि टेन मिनट वोकैबुलरी आपका इंप्रूवमेंट ला रही है, आपकी मदद कर रही है और हर दिन ये क्लास चलनी चाहिए, तो don't forget to like it. Exacerbate, बताओ भाई, आंसर दिए हैं काफी लोगों ने, थोड़ा तेजी में दीजिए आंसर, दस ही मिनट है बस हमारे पास। यस, किसी चीज को खराब करना, इसको हम कहते हैं एग्जैसरबेट करना, ठीक है। एस्केलेट का मतलब किसी चीज को बढ़ाना, ठीक है। इंटेंसिफाई का मतलब है किसी चीज को और आ, मतलब बढ़ा देना, इंटेंसिफाई कर देना। एग्रेवेट का मतलब है किसी चीज को बिगाड़ना, बिगाड़ना, खराब करना और किसी चीज की इंटेंसिटी बढ़ा देना। तो ये तीनों लगभग लगभग सेम लग रहे हैं ना, एग्जैसरबेट के सिनोनिम्स हैं। आंसर हो जाएगा एलिविएट, ऑप्शन नंबर टू। बताओ, alleviate is the right answer, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बताएंगे। Venerable, respected, honourable, revered, ignoble. कौन देगा आंसर? वेनिरेबल, बताइए। वेनिरेबल का उल्टा पूछ रहा है आपसे। वेनिरेबल इज्जतदार को कहते हैं वेनिरेबल, ठीक है। रिस्पेक्टेड इज्जतदार, रिवियर्ड इज्जतदार, इग्नोबल होता है जो इज्जतदार नहीं होता है। इन तीनों का मतलब है रिस्पेक्टेबल, इज्जतदार। तो ये तीनों हो गए हैं वेनरेबल के synonyms. Right answer is ignoble. फिर से सोच सुन लीजिए, इग्नोबल जिसको नहीं पता है जरूर से पीडीएफ लेकर रिवाइज कर जरूर से लेना आप लोग, ठीक है। राइट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्या पूछ रहा है आपसे, कौन सा वर्ड कह रहा है ये, बताओ। Ubiquitous, pervasive, rare, widespread, omnipresent. Answer बताइए जल्दी से। Ubiquitous, pervasive, rare, widespread, omnipresent. जो चीज सबको पता है या सबके पास है, जो बहुत कॉमन है, उसको हम कहते हैं यूबिक्विटस, ठीक है। परवेजिव मतलब परवेड का मतलब फैला होना, तो जो चीज परवेजिव है वो लोगों में फैली है, ठीक। रेयर का मतलब जिसको बहुत कम लोग जानते हैं, वाइड स्प्रेड जो फैला है, और omnipresent something that is present everywhere. तो ये जो तीन वर्ड्स हैं ये यूबिक्विटस के सिनोनिम हो गए हैं। आंसर हो जाएगा रेयर, ऑप्शन नंबर बी। बताइए भाई, कोई दिक्कत, परेशानी? चलें आगे।
आइए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? Frugal, speed up, speed up, frugal, thrifty, wasteful, prudent या फिर पार्सिमोनियस। फ्रूगल, फ्रूगल कौन होता है? जो पैसे बचाता है, किफायती होता है, ठीक है। तो हमसे पूछ क्या रहा है? एंटोनिम पूछा है। वेस्टफुल, वेस्टफुल चीजों को वेस्ट करता है। पार्सिमोनियस कंजूस, समझ लो भाई, ये तो बहुत ही पैसे बचाता है। थ्रिफ्टली, थ्रिफ्टी का भी मतलब होता है जो पैसे बचाए, और प्रूडेंट समझदार है, और समझदार पैसे वेस्ट नहीं करता। समझदार करता है क्या पैसे वेस्ट? नहीं करता। तो ये तीनों ही लगभग इसके सिनोनिम्स हो सकते हैं। Wasteful is the only antonym here, option number B. क्या कहते हो, सही है? ठीक है, आइए। Loquacious, loquacious, taciturn, garrulous, voluble, reticent, loquacious. Loquacious होता कौन है? जो बहुत बोलता है, somebody who talks a lot. LOQ root word इस बात की गवाह है, जो बहुत बोलता है। अब बताइए, एंटोनिम देना है रेटिसेंट। रेटिसेंट जो बहुत कम बात करे वो रेटिसेंट होता है। टैसिटर्न कौन होता है? जो बहुत बोलता है। गैरुलस बहुत बोलता है, और वॉल्यूबल होता है वाचाल, शब्दों को ज्यादा यूज, मतलब जो ज्यादा शब्द यूज करता है। जहां दो शब्द बोलने वहां दस शब्द बोल रहा है। तो हो गए ये तीनों इसके सिनोनिम्स, किसके? लोकैशियस के। सही है। चलिए नेक्स्ट बताना जरा, क्या कहता? Antonym of meticulous, careful, sloppy, diligent, fastidious. बताओ। मेटिकुलस, सीपीओ 2023 टीयर 1 में पूछे गए सवाल, देखिए और बताइए। मेटिकुलस बहुत ही एक्स्ट्रा केयरफुल आप कह सकते हैं, जो बहुत ध्यान से काम करता है। केयरफुल वही है। फास्टीडियस छोटी छोटी डिटेल्स पे भी ध्यान देने वाला, और इसको इंप्रेस करना भी इसलिए बहुत मुश्किल होता है, ठीक है। ये फास्टीडियस है। डिलिजेंट मेहनती होता है, लगन से काम करता है, तो लापरवाही की तो कोई बात आती नहीं है इसमें। अब ये तीनों लगभग सिनोनिम्स हो गए हैं मेटिकुलस के। स्लॉपी होता है लापरवाह, केयरलेस, लापरवाह, केयरलेस, आलसी, चाहे तो जो कह लीजिए आप इसको, ठीक है। लास्ट पांच वर्ड्स आपके सामने, पचास वर्ड्स यहाँ पे आप कवर अप कर रहे हो। एब्यूलिएंट, जॉयफुल, डिप्रेस्ड, एंथुजियास्टिक, मेलनकोलिक, फटाफट से बताइए। आखिरी पांच वर्ड्स हैं आपके सामने।
आखिरी है कि सेकंड लास्ट है I think. Ebullient, joyful, depressed, enthusiastic, melancholic. फटाफट से बताओ। देखिए भाई, एब्यूलिएंट थोड़ा सा डिप्रेसिंग टाइप का है, डिप्रेसिंग आप कह सकते हैं, ठीक है। तो आंसर यहाँ पर क्या हो सकता है, क्या हो सकता है? सॉरी यार, उल्टा बता दिया मैंने, डिप्रेस्ड नहीं होता यार, ये एब्यूलिएंट हैप्पीनेस से रिलेटेड है, इसका मतलब जॉयफुल है, ठीक है। तो ये दोनों तो आप समझ लीजिए सिनोनिम हो गए हैं। मेलनकोलिक और डिप्रेस में बेहतर चॉइस यहाँ पर डिप्रेस्ड है, हम हमेशा बेटर चॉइस मार्क करते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। मेलनकोलिक सैडनेस से रिलेटेड होता है, लेकिन डिप्रेस का मतलब बंदा एकदम डिप्रेशन में चला जा चुका है, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे डिप्रेस हो जाएगा। अगला सवाल कहता है वोराशियस। वोराशियस है भूखा, तो इनसैशिएबल, सैशिएटेड, उल्टा बताना है, सैशिएटेड का मतलब होता है संतुष्ट, ठीक है। इनसैशिएबल जो कभी संतुष्ट ना हो, रेवनस भुक्खड़ और ग्लूटनस भी होता है भुक्खड़। तो बाकी सारे वर्ड्स हो गए थे इसके सिनोनिम्स। एक ईडियम यहाँ पे लिखा हुआ है, क्या कहता है? Barking up the wrong tree, और मल्टीपल टाइम्स पूछे गए idioms. Barking up the wrong tree, देखो और बताओ भाई क्या कहते हैं इसको हम? Barking up the wrong tree. अब भाई हम गलत चीज की जगह गलत जगह जा रहे हैं, इसको कहा जाता है barking up the wrong tree. मतलब मम्मी ने बोला है बेटा धनिया ले आओ, हम जाके उनको करी पत्ता दे रहे हैं। We just barked up the wrong tree, ठीक है। गलती किसी और की है, ब्लेम किसी और को कर रहे हैं, we are barking up the wrong tree, ठीक है। तो bark up the wrong tree का मतलब होता है मिस्टेक करना। Option number B is the right answer to make a mistake, ठीक। चलो आगे देखा जाए। अगला सवाल हमसे कहता है स्पिल द बीन्स। आज ईडियम का दिन है, स्पिल द बीन्स का मतलब बताओ सब लोग। स्पिल द बीन्स बताइए। कुछ लोग ऐसे होते हैं ना, पेट में कोई बात नहीं पचती तो दूसरों के सामने बात जाके उगल देते हैं, तो such people spill the beans, वो आपका सीक्रेट रिवील कर देते हैं। सीक्रेट को रिवील कर देना ही स्पिल द बीन्स कहलाता है। सीक्रेट को रिवील कर देना, शेयरिंग अ सीक्रेट और रिवील अ सीक्रेट, सही है। बस इसी को बोला जाता है स्पिल द बीन्स। जो लोग आए हो भाई सेशन को लाइक करते हुए चलिए, ठीक है, और एनर्जी हाई रखिए, क्योंकि यहाँ पे अगर मुझे ये पता चलने लगा कि भाई टेन मिनट वोकैबुलरी शो की नीड नहीं है तो फिर कैसे कंटिन्यू होगा, ठीक है। So keep liking the session as well अगर समझ में आ रहा है तो। अगला ईडियम हमारे सामने है बर्निंग द मिडनाइट ऑयल। देखिए और बताएँ, बर्निंग द मिडनाइट ऑयल।
Almost every student burns the midnight oil a day before the examination. Almost every student burns the midnight oil a day before the examination. हर बच्चा क्या करता है? रात में एक दिन पहले पढ़ता है ना, बर्न्स द मिडनाइट ऑयल, एक दिन पहले पढ़ाई करता है, स्टे अप लेट टू वर्क और स्टडी। याद कैसे रखना है भाई? पहले हम दिया जला के या कैंडल जला के, डिब कैंडल नहीं डिबिया होती थी ना, तेल उसमें केरोसिन जला के लोग रोशनी करते थे। तो रात में पढ़ना होता है तो रात में डिब्बी जला रहे हैं, तेल जला रहे हैं और रोशनी करके पढ़ रहा है बंदा। तो आंसर क्या हो जाएगा? Staying up late to work और study, option number B, staying up late to work और स्टडी। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखो भाई। Hit the nail on the head, hit the nail on the head, बताइए कौन दे सकता है इसका answer? Hit the nail right on the head, क्या मतलब? Hit the nail right on the head, तीर निशाने पे लगना, बोलते हो ना हिंदी में, अबे तीर निशाने पे लग गया, मैं तो तुक्का मारा था बट मेरा तीर निशाने पे लग गया, मतलब एकदम सही चीज आपने कही या करी, बिल्कुल सटीक सही चीज को करना या कहना, इसको कहा जाता है hit the nail right on the head. सही है, चलो नेक्स्ट देखना, ब्रेक अ लेग, ये बहुत बार पूछे गए सवाल हैं। ब्रेक अ लेग बताइए, ब्रेक अ लेग, पैर तोड़ने से कोई रिलेशन नहीं है इसका, पहले जान लीजिए। भले ही साउंड नेगेटिव कर रहा है लेकिन इसका मीनिंग पॉजिटिव है, ठीक है। ब्रेक अ लेग, आपसे कोई कह रहा है ऑल द बेस्ट, आपको किसी से कहना है भाई ऑल द बेस्ट, आप उससे क्या बोलोगे? गो ब्रेक अ लेग। क्या बोलोगे? गो ब्रेक अ लेग, ठीक है, गो ब्रेक अ लेग। बात समझे कि नहीं समझे? सही है, ठीक है। गो ब्रेक अ लेग मतलब all the best, good luck. किसी को भी बेस्ट ऑफ लक या गुड लक बोलना है तो बोल के देखना, बस ये देखना कि कंटाप ना मार दे कि तुम चाहते हो मैं पैर तोड़वा कराऊं, तो समझा देना कि नहीं नहीं, इसका मतलब होता है good luck, it's an idiom, ठीक है। चलो नेक्स्ट बताइए, sitting on the fence, sitting on the fence, जल्दी से, सिटिंग ऑन द फेंस का मतलब बताओ सब लोग।
ये आरसीबी सबसे बेस्ट एग्जांपल ये लगता है, ये सीएसके। अब लोगों को धोनी भी पसंद है, माही भी पसंद है और कोहली भी पसंद है। अब दोनों के बीच में मैच हो रहा है तो they just sit on the fence, excuse me, ना आरसीबी की साइड है ना सीएसके के side, they just sit on the fence, मतलब किसी की साइड नहीं है, बीच में बैठे हुए हैं, है ना। क्या कर रहे हैं? They are, they are, they are trying to avoid the situation. हाँ जी, वो सिचुएशन को एक सेकेंड अवॉइड नहीं कर रहे हैं, डिसीजन लेने की कोशिश कर रहे हैं बट ले नहीं पा रहे हैं, ठीक है। तो इसका मीनिंग होता है trying to make a decision but not able to. बंदा अगर इनडिसाइसिव है, कमिट नहीं कर रहा, देखो आपका जो लैंग्वेज है वो कुछ भी हो सकती है, trying to make a decision, being indecisive या फिर नॉट रेडी टू कमिट, ठीक है, या फिर staying neutral, not taking sides, कुछ भी हो सकता है। बंदा किसी की साइड नहीं ले रहा, तभी मैंने ड्राइंग से आपको समझा दिया। फेंस पे बैठ गया है क्योंकि ना इसकी साइड जा सकता ना इसकी साइड, दोनों ही पसंद है, सही है। चलिए नेक्स्ट देखो भाई क्या कहता, रेनिंग कैट्स एंड डॉग्स, बहुत इंपॉर्टेंट। इसका स्टेटमेंट भी मैं तो कह रही हूँ जितने ईडियम का स्टेटमेंट बना सकते हो जरूर फ्रेम किया करो। रेनिंग कैट्स एंड डॉग्स का मतलब होता है बहुत भारी बारिश, बहुत भारी वर्षा, भारी बारिश। Raining cats and dogs. It's, it was raining cats and dogs when I was going to give my examination. It was raining cats and dogs when I was going to give my examination. Answer क्या हो जाएगा? Option number B, raining cats and dogs. ठीक है, चलिए अगला सवाल देखो। वॉकिंग ऑन एयर क्या मतलब होता है? वॉकिंग ऑन एयर का मतलब बताइए जरा सब लोग, बताइए बताइए। वॉकिंग ऑन एयर, बंदा मतलब धरती पे ही ना रहे, बंदा हवा पे चल रहा है, बंदे के पाँव धरती पे नहीं पड़ रहे, बंदा हवा पे चल रहा है, मतलब बंदा बड़ा खुश है, ठीक है। तो वॉकिंग ऑन एयर का मतलब the person is extremely happy, बहुत ज्यादा खुश है वो बंदा, सही है, एक्सट्रीमली हैप्पी। आज तो पाँव धरती पे नहीं पड़ रहे हैं, बहुत खुश हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो, the ball is in your court. जल्दी से, ये तो पढ़े हुए ईडियम्स हैं जो पहली बार आ रहे हैं, ट्रिक्स बहुत ध्यान से सुन लेना, कभी नहीं भूलेगा। The ball is in your court, सुनिए और बताइए क्या समझे। अब टेनिस खेलते हो, टेनिस में बॉल आपकी तरफ आई, तो अब आपके ऊपर है कि आप बॉल को छोड़ देंगे या मारेंगे। जब बॉल आपके कोर्ट में है तो डिसीजन आपके हाथ में है कि बॉल का आप क्या करना है, लेकिन मुँह में रख के चबा लेना है कि फेंक देना है कि मारना है। तो डिसीजन आपके हाथ में है कि आगे क्या करना है। It's your turn to make a decision और take action. Ball is in your court, सही है, ठीक है। चलिए, पुल योर लेग, क्या मतलब है इसका? To pull somebody's leg. Speed up. Trying to start a race, playing a trick or joking with you, helping you stand up, testing your strength. बताइए, पुल योर लेग. मेरे भाई को मेरी लेग पुलिंग करने में बड़ा अच्छा लगता है। लेग पुलिंग मतलब मजाक उड़ाने में। किसी की लेग पुलिंग कर रहे हो मतलब आप किसी का मजाक उड़ा रहे हो, उसके साथ तफरी कर रहे हो, ठीक है। तो लेग पुलिंग का मतलब होता है टू मेक अ जोक, किसी के साथ ट्रिक करना या जोक करना, किसी की टांग खींचना, लेग पुलिंग करना, जोक करना, उससे ट्रिक खेलना। So guys, the first one is up, the word is austere. शुरू हो जाइए। लग्जरियस, हार्श, सिवियर या फिर स्टर्न। तेजी से, luxurious, harsh, severe, stern. Austere का मतलब क्या होता है? हमसे ऑपोजिट मीनिंग पूछ रहा है। ऑस्टियर का मतलब होता है बहुत ही हार्श, बहुत ही कठोर, ठीक है, बहुत ही कठोर, बहुत ही अनकंफर्टेबल, बहुत ही हार्श, ठीक है। हार्श का मतलब भी बहुत ही कठोर टाइप है, ठीक है। सिवियर का मतलब बहुत गंभीर, स्टर्न का मतलब बहुत स्ट्रिक्ट, जो अपनी बात से हिले ना, बहुत स्ट्रिक्ट है, अकड़ू है, कठोर है, ठीक है। तो ये तीनों वर्ड्स ऑस्टियर के ही तो सिनोनिम्स लग रहे हैं, ऑस्टियर के आसपास मीनिंग है। लग्जरियस का मतलब बहुत आराम की चीज, आराम की चीज, तो ये उल्टा एक लग रहा है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। चारों वर्ड्स की मीनिंग क्लियर, इस तरीके से पीडीएफ में दूँगी आपको, ठीक है। चलिए अगले पाँच वर्ड्स आपकी स्क्रीन पे है, जल्दी से बताओ। Next five word is up, next five words are up. देखो जरा, सॉरो, जॉय, ग्लूम, डिस्पेयर। मर्थ का मतलब होता है खुशी, क्या होता है? खुशी होता है, हैप्पीनेस होती है। Sorrow, joy, gloom, despair. Sorrow का मतलब है दुख, जॉय का मतलब खुशी, ग्लूम का मतलब भी दुख और डिस्पेयर का मतलब निराशा। ये तीनों आपका दुख, निराशा बता रहे हैं, नेगेटिव वर्ड्स हैं, जैसे कि मर्थ के उल्टे एंटोनिम्स। जॉय, जॉय का मतलब होता है खुशी, तो answer is option number two. Done. सारे वर्ड्स क्लियर एकदम। यहाँ पे वर्ड्स हर दिन दस मिनट में पचास वर्ड्स कर रहे हो ना, महीने में सोच ही लो, कैलकुलेशन कर लो कितने वर्ड्स आपने सीखे, और बीच बीच में मैं रिवाइज करते रहूँगी, रिपीट करती रहूँगी जिससे रिवाइज होता रहे। चलिए guys, capitulate, surrender, resign, stand firm, yield, जल्दी से आंसर बिल्कुल स्पीड में। कैपिचुलेट का मतलब जानते हो? गिव अप कर देना, सरेंडर कर देना, हार मान लेना, ठीक है। गिव अप कर देना, सरेंडर कर देना, हार मान लेना। सरेंडर का मतलब भी क्या करना? त्याग देना कुछ, हार मान लेना, गिव अप कर देना। यील्ड का मतलब भी होता है भैया किसी के आगे झुक जाना, मान लेना उसकी बात, गिव अप कर देना। रिजाइन का मतलब इस्तीफा दे देना, ना चाहते हुए भी इस्तीफा दे देना, है ना, दैट इज रिजाइन। तो ये तीनों वर्ड्स तो लगभग लगभग कैपिचुलेट के आसपास हैं। आंसर हो जाएगा स्टैंड फर्म। स्टैंड फर्म का मतलब है अपनी बात पे बिल्कुल स्ट्रांगली आप खड़े हैं। तो आंसर क्या हो गया? उल्टा पूछता था। Option number three is the right answer. Done, सारे वर्ड्स क्लियर, सब लोग देख लो एकदम, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सेट ऑफ वर्ड्स यहां पर है। पांच वर्ड्स आपकी स्क्रीन पे लिखे हैं, placid, agitated, calm, disturbed, anxious. सवाल देखकर जवाब दोगे, ठीक है, आंखें बंद करके बस देखना नहीं है कि हाँ मैम बोलती जा रही है। आंसर करो, यहां पर एक्टिव रहो, ठीक है। और क्लास को लाइक एक बार सब लोग कर दो जिन्होंने नहीं करी है। मुझे यहाँ पे क्लास का रिस्पॉन्स जितना अच्छा मिलेगा, ये क्लास समझ लीजिए उतने ही लंबे समय तक आपकी चलेगी, ठीक है। तो इसको मैक्सिमम लोगों के साथ शेयर करना है। पहली बार चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब करके जाना है, ठीक है। चलिए, प्लासिड, प्लासिड का मतलब क्या है? वो कोई ऐसा इंसान जो बहुत जल्दी रिएक्ट नहीं करता है, शांत रहता है, प्लासिड है, ठीक है। एजिटेटेड परेशान, काम शांत, डिस्टर्ब्ड जो डिस्टर्ब्ड है परेशान है, और एंशियस भी तो परेशान को हम कहते हैं। ये सब परेशान है, सॉरी ये तीनों परेशान है। काम हो जाएगा सिनोनिम किसका? प्लासिड का। बोलो बात समझ में आई? डन, ठीक। चलिए अगला सवाल, नेक्स्ट सेट ऑफ क्वेश्चंस क्या कहते हैं? एरोगेंट, बोलते ना वो लड़की बहुत एरोगेंट है, बहुत अकड़ू है, घमंडी है। एरोगेंट इज घमंडी। Modest, conceited, haughty, pretentious. Pretentious बना है प्रेटेंड से। प्रेटेंड का मतलब दिखावा करना। दिखावटी लोग अक्सर घमंडी होते हैं, ठीक है, दिखावटी घमंडी। हॉटी कैसे याद रखोगे? बोलते ना शी इज सो हॉट, मतलब इसके अंदर घमंड होगा। याद रखने का तरीका तो वो वाला हॉटी स्पेलिंग डिफरेंट है, लेकिन हॉटी मतलब घमंडी, याद रखना, ठीक। कंसीटेड का भी मतलब होता है घमंडी, अपने में जो रहे घमंड से रहे, ठीक है। ये तीनों घमंडी हैं। मॉडेस्ट होता है विनम्र, डाउन टू अर्थ, तो हो गया ना इसका उल्टा, ऑप्शन नंबर वन। देखो, ठीक है, डन। 25 क्वेश्चन यहां पर डन हो चुके हैं हमारे। अगला सवाल देखिए फटाफट से, lethargic, lethargic, 25 words are done. Lethargic बताओ, एनर्जेटिक, लेजी, एक्टिव, विगरस। अगले पांच वर्ड्स आपके सामने लिखे हैं, देखो भाई थोड़ा सा आसान मामला है। लेथार्जिक का मतलब है आलसी, ठीक है, हमसे पूछता सिमिलर, लेजी, आलसी, ठीक है। एनर्जेटिक जिसके अंदर खूब जोश है, एक्टिव जो बहुत सारा काम करे वो एक्टिव है, विगरस का मतलब full of energy, full of life. तो ये तीनों वर्ड्स एंटोनिम हो गए हैं लेथार्जिक के। बात क्लियर हुई सबको? बात क्लियर हुई तो एकदम फटाफट से क्लास को लाइक करते चलोगे सब लोग, ठीक है। चलिए अगले पाँच वर्ड्स आपके सामने हैं, elaborate, simplify, complicate, enhance, embellish. समय देख लो, टाइमर लगा रखा है मैंने, समय के अंदर हमें क्वेश्चंस करने हैं पूरे पूरे कंप्लीट। चलिए, इलेबोरेट का मतलब है आप किसी चीज को बहुत डिटेल में, जैसे कि मैं आपको हर एक वर्ड का मीनिंग इलेबोरेट कर रही हूँ, एक्सप्लेन कर रही हूँ, ठीक है, एक्सप्लेन कर रही हूँ, इनफैक्ट सिंप्लीफाई कर रही हूँ वर्ड को आपके लिए। सिंप्लीफाई का मतलब किसी चीज को आसान बनाना, और इलेबोरेट करके चीजें अक्सर आसान बन जाती हैं। सिनोनिम, एम्बेलिश का मतलब होता है सजाना, सजी हुई चीज है। इनहांस का मतलब किसी की ब्यूटी बढ़ाना, किसी को अपग्रेड करना, खूबसूरत बनाना, ठीक। लेकिन कॉम्प्लिकेट का मतलब किसी को मुश्किल करना। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? कॉम्प्लिकेट हो जाएगा। कॉम्प्लिकेट बोले तो मुश्किल करना। बोलो कोई शक यहाँ पर? आंसर ऑप्शन नंबर टू है, ठीक। चलिए अगले पाँच वर्ड्स आपके सामने हैं। The word is ponder. Ponder, neglect, ignore, reflect, overlook. भाई पॉन्डर का मतलब होता है डीप थॉट में खोए होना, गहरी सोच। पॉन्डर का मतलब गहरी सोच। सिमिलर बताओ भाई क्या हो जाएगा? नेग्लेक्ट का मतलब नजरअंदाज करना, इग्नोर का मतलब नजरअंदाज करना, ओवरलुक का मतलब नजरअंदाज करना। तीनों के मीनिंग याद, तीनों का मतलब है नजरअंदाज करना। रिफ्लेक्ट का मतलब होता है किसी चीज के बारे में गहराई से सोचना, ठीक है, गहराई से सोचना होता है। तो आंसर मेरे दोस्त हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, रिफ्लेक्ट। कोई दिक्कत किसी को यहाँ पर? बताइए जल्दी जल्दी से, राइट? आगे चले, let's go. Next five words आपके सामने हैं। The term is reverence. Reverence, disrespect, worship, adoration या फिर वेनरेशन। बताइए। रीवरेंस, इज्जत। रीवरेंस का मतलब है इज्जत, रिस्पेक्ट देना किसी को। लो भाई आंसर निकल गया, डिसरिस्पेक्ट। इसका उल्टा पूछ रहा है। सबसे बड़ी गलती, कितने भी वर्ड पावर आपकी आसान स्ट्रांग हो जाए, कितनी भी वर्ड पावर मैं आपकी स्ट्रांग कर दूँ, अगर ये चीज मैंने इसीलिए क्वेश्चन फॉर्मेट पे रखा है, तुम लोग को स्मार्ट बनाना है, मुझे रट्टू तोता नहीं बनाना है, ठीक है। क्वेश्चन फॉर्मेट में रखने का सिर्फ एक मकसद था कि तुम लोग डायरेक्शन पढ़ने की आदत डालो, ठीक है। डायरेक्शन में उल्टा लिखा है, रिस्पेक्ट आंसर है। वर्शिप पूजा करना, एडोरेशन किसी को बहुत चाहना, पसंद करना, पसंद करते हो तो रिस्पेक्ट तो करते ही हो। वेनरेशन का मतलब भी रिस्पेक्ट होता है, ठीक है। वेनरेशन, रिवरेंस दोनों का मतलब रिस्पेक्ट है। Answer is option number one, disrespect, ठीक है। और आखिरी सेट ऑफ पाँच वर्ड्स आपके सामने हैं। अगले पाँच वर्ड्स आ चुके हैं, बताइए। Concise, lengthy, brief, extended, prolong. Concise का मतलब किसी चीज को शॉर्ट में, जब कोई चीज शॉर्ट में करते हो तो वो कॉन्शाइज हो जाती है, इन शॉर्ट।
लेंदी का मतलब बहुत लंबा, ब्रीफ का भी मतलब शॉर्ट, तो ये तो आंसर हो गया। बोलते ना ब्रीफ केस, ब्रीफ केस छोटी सी अटैची होती थी, है ना, अभी भी होती है ब्रीफ केस। एक्सटेंडेड का मतलब किसी चीज को एक्सटेंड कर रहे हो, लंबा कर रहे हो। प्रोलॉन्ग का मतलब कोई चीज बहुत लंबे समय तक चल रही है, खींच रही है, दैट इज प्रोलॉन्ग। सारे इसके एंटोनिम थे, आंसर हो गया ऑप्शन नंबर टू ब्रीफ। बोलो ये बात समझ में किसको किसको आ गई? ठीक है, वही इडियम्स जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, वही वर्ड्स जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पे है, फटाफट से देना आंसर। एक इडियम है cost an arm and a leg. क्या कहता? Cost an arm and a leg. सोचो, cost an arm and a leg मतलब मेरे दोस्त कोई चीज इतनी महँगी है कि तुम्हारे आर्म और लेग बिक जाएँ उसके लिए। कोई चीज इतनी महँगी है कि आर्म और लेग बिक जाए, मतलब something that is very expensive. कोई चीज बेहद एक्सपेंसिव है, समथिंग वेरी एक्सपेंसिव। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखना। क्या कहता? क्राई ओवर स्पिल्ड मिल्क। बताइए, क्राई ओवर स्पिल्ड मिल्क। देखिए भाई, cry over spilled milk. If you are crying over spilled milk, आप ऐसी चीज के उ-, के ऊपर दुखी हैं, ऐसी चीज के ऊपर दुखी हैं जो अब हो चुकी है, खराब हो चुकी है, अब उसको कोई नहीं सुधार सकता, तो इसको बोला जाता है क्राई ओवर स्पिल्ड मिल्क। ठीक है, complaining about something that can not be changed. कोई ऐसा पास्ट का लॉस, कोई ऐसी चीज जो बदल नहीं सकती। एग्जाम नहीं क्लियर हुआ, you are, uh, if you are feeling sorry about it, you are crying over spilled milk. अब आगे के लिए मेहनत करिए, पिछली चीज आप कुछ नहीं सुधार सकते। ठीक है, आगे ही अब आप इंप्रूवमेंट कर सकते हैं। तो आंसर हो जाएगा सीधे सीधे ऑप्शन नंबर टू। सही है। नेक्स्ट देखना, a penny for your thoughts. ये इडियम बहुत यूज किया जाता है, a penny for your thoughts. बताओ सब लोग, a penny for your thoughts. ठीक है, क्या हो जाएगा जब आप किसी से पूछना चाहें भैया क्या सोच रहे हो, तो आप उससे क्या बोलते हो? I'll pay you penny for your thoughts. Just tell me what you are thinking. Pay penny for your thoughts. Penny for your thoughts. मतलब पूछ रहे हो किसी से कि वो बंदा क्या सोच रहा है, है ना, वो बंदा क्या सोचता है, क्या सोच रहा है। तो आंसर क्या हो जाएगा? मतलब सामने वाला अपना सोच बताए, अपना ओपिनियन बताए। Offering to pay for somebody's opinion, कि भैया अपना ओपिनियन दो, मैं पे भी कर दूँगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखें भाई।
Spits fire, if somebody spits fire क्या हो जाएगा? सोचो जरा, कुछ ईडियम्स तो इतने गजब होते हैं कि मतलब आप स्टेटमेंट देखकर ही बता दोगे कि इस ईडियम का मीनिंग है क्या आखिर। स्पिट्स फायर, आज तो ये बंदा आग उगल रहा है, सोचो। एक्सक्यूज मी, स्पिट्स फायर, आग उगलना। आग कौन उगलता है बताइए, बताइए कौन आग उगलता है? जो बहुत गुस्से में होता है, जो बहुत गुस्से में है, बहुत एंग्री है, बहुत अपसेट है, ठीक है। तो आग उगलने का मतलब बंदा बहुत गुस्से में है, बहुत एंग्री है, बहुत अपसेट है, ठीक है। Option number B is right, clear. चलिए नेक्स्ट देखना, हिट द हे, बताओ हिट द हे, बताइए जल्दी जल्दी से। ठीक है, ठीक है, कहता है हिट द हे, हिट द सैक हो या हिट द हे हो, दोनों का ही मतलब होता है सोने जाना, गो टू स्लीप। दोनों का ही मतलब क्या है? सोने जाना। हिट द हैक बोलो या हिट द हे बोलो, कोई दिक्कत इसमें किसी को? चले आगे, आओ भाई नेक्स्ट क्या कहता, पूछ रहा है रेडिकल, सबैटिकल, इगोटिस्टिकल, स्केप्टिकल या फैनेटिकल, बताइए जल्दी से। एक वर्ड यहाँ पे दिया है रेडिकल। भाई क्लास को लाइक करते चलिए और थोड़ा सा स्पीड बढ़ा लीजिए, क्योंकि कुछ भी नोट करने की जरूरत नहीं है, मैं हर क्वेश्चन का आंसर पीडीएफ में आपको सोल्यूशन के साथ दूँगी, ठीक है। तो बस जल्दी जल्दी से। रेडिकल होता है कट्टर इंसान, रिलीजियस और पॉलिटिकल व्यूज बहुत एक्सट्रीम होते हैं, रेडिकल जो है। फैनेटिकल भी तो कट्टर होता है, हो गया आंसर। सबैटिकल वो ब्रेक है जब के किसी एम्प्लॉय को या टीचर्स को पढ़ाई वढ़ाई करने के लिए जो दिया जाता है, उसको सबैटिकल बोला जाता है। पढ़ने के लिए या किसी चीज के लिए जो ब्रेक लिया है वो होता है सबैटिकल, ठीक। इगोटिस्टिकल होता है जो खुद को बहुत पसंद करे, सेल्फ सीकर, ठीक है। और स्केप्टिकल शक्की, हर चीज पे डाउट करने वाला, शक करने वाला स्केप्टिकल होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखो भाई, देखो सबके मीनिंग्स मैं आपको इवन हिंदी में लिख के दे रही हूँ, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, expound, paucity, notoriety, partition, expatiate, बताना जरा क्या हो जाएगा। एक्सपाउंड, मतलब किसी चीज को अच्छे से एक्सप्लेन करना, किसी चीज को अच्छे से एक्सप्लेन करना, बस इसी को हम एक्सपाउंड कहते हैं, ठीक है। तो पॉसिटी, नोटोरिटी, पार्टीसन, एक्सपैशिएट, क्या हो जाएगा? देखो पॉसिटी का मतलब है कमी किसी चीज की, नोटोरिटी का मतलब है बुरे चीज के लिए फेमस होना, किसी का बुरा होना, है ना। फिर पार्टीशन का मतलब होता है कि आप किसी चीज, एक चीज का पक्ष ले रहे हैं, एक चीज का पक्ष लेना, बाकियों से भेदभाव करना, ठीक है। और एक्सपैशिएट का मतलब भी होता है किसी चीज को एक्सप्लेन करना। तो आंसर तो सीधे सीधे हो गया ऑप्शन नंबर फोर। देखो भाई सही है, ठीक, चलें आगे, आइए नेक्स्ट देखो भाई क्या कहता, हार्टलेस, रॉबस्ट, वार्म, माइल्ड या क्रूअल, बताओ। बहुत आराम आराम से कमेंट कर रहे हो भाई, पहले वाले का नाम पे ही मेरी नजरें रहती है हमेशा, तो इतना धीरे धीरे आंसर मत करो दोस्त। देखिए भाई, हार्टलेस, रॉबस्ट, वार्म, माइल्ड या फिर क्रूअल। हार्टलेस मतलब जिसका दिल नहीं है, दिल नहीं होता है तो वो इंसान बहुत ही ज्यादा कैसा होता है, क्रूअल होता है, निर्दयी, जिसका दिल नहीं है वो निर्दयी है, ठीक है। रोबस्ट का मतलब बहुत स्ट्रांग, ठीक है, रोबस्ट एकदम हट्टा कट्टा मजबूत। वार्म का मतलब देखो गर्म भी होता है, वार्म का मतलब फ्रेंडली भी होता है, तो चाहे आप गर्म बोलिए चाहे फ्रेंडली बोलिए, ठीक है। फिगरेटिव मीनिंग है इसकी फ्रेंडली, और जो एक्चुअल लिटरल मीनिंग है वो है गर्म, हल्का सा। माइल्ड का मतलब बहुत हल्का, कोई चीज अगर बहुत हल्की है, बहुत बेसिक है तो आप उसको कह सकते हैं माइल्ड, बहुत हल्की, बहुत बेसिक, ठीक है। आगे चला जाए, आइए नेक्स्ट देखो भाई क्या कहता question, ability, feature, inefficacy, skill या फिर फ्लेक्सिबिलिटी, जल्दी जल्दी से बताइए। देखें भाई कौन देता आंसर, टेल मी। हम्म, अबिलिटी का मतलब किसी काम को करने की क्षमता, तो सिंपल सा है, है ना, किसी काम को करने की क्षमता। फीचर नहीं, फीचर तो कैरेक्टरिस्टिक हो गई। इनएफिकेसी का मतलब इनएफिशिएंसी है, तो एंटोनिम हो गया। स्किल होती है कि किसी काम को करने का कौशल, स्किल, ठीक है, ये आंसर हो जाएगा। फ्लेक्सिबिलिटी का मतलब जो चीज चेंज हो रही है वो उसकी फ्लेक्सिबिलिटी होती है। आखिरी सवाल होगा ये, लाइंग, फ्लेमिंग, स्टॉपिंग, ट्राइंग या फिर मिसलीडिंग।
किसी से झूठ बोल रहे हो तो मतलब आप उस बंदे को मिसलीड करने की कोशिश कर रहे हो, भटकाने की, मिसलीड करने की कोशिश कर रहे हो। फ्लेम, फ्लेमिंग का मतलब आग लगना, स्टॉपिंग इज रोना, रोकना, और क्राइंग इज रोना। टाइमर मैं यहाँ पे लगा दूं, ठीक है। आज का पहला सवाल है आपकी स्क्रीन पे, आओ। कहता है synonym of perennial, synonym of perennial बताना सब लोग। सिनोनिम ऑफ पेरिनियल कौन देगा आंसर? जल्दी जल्दी से। अब देख के बड़े खुश हो गए होंगे कुछ लोग। क्या खुश हो गए होंगे पता है? ये देखकर, है ना? <laughs> चलिए कोई बात नहीं, मैं आपको बताती हूँ पेरिनियल का मतलब होता क्या है। Perennial is something that stays for a very short time, मतलब क्षण भंगुर, एकदम एक क्षण की जो चीज होती है, एक मिनट एक सेकंड जो टिके, बस क्षण भर के लिए टिके, वो चीज होती है पेरिनियल। तो आंसर हो जाएगा, सिनोनिम हो जाएगा एफीमरल। एफीमरल का भी मतलब होता है जो देर, बहुत कम देर के लिए जो चीज टिकती है, एफीमरल, ठीक है। तो option number one is right. Enduring का मतलब किसी चीज को बर्दाश्त कर लेना, इंड्योर कर लेना, ठीक है। म्यूटेबल का मतलब क्या होता है? म्यूटेबल का मतलब जिस चीज को आप चेंज कर सको, वो चीज म्यूटेबल है। और इनएफेबल का मतलब क्या होता है? इनएफेबल जिस चीज को आप डिस्क्राइब ही ना कर सको, something that can not be described, explain ना कर सको, डिस्क्राइब ना कर सको, ठीक है। हर दिन जो मैं यहाँ पे आपको पचास वर्ड्स कराऊं उनका रिविजन जरूर करना। कहां से रिविजन करोगे? यहां से रिविजन करोगे। ये कहां मिलेगा? पीडीएफ में मिलेगा। कहां पीडीएफ मिलेगा? English with Ananya के टेलीग्राम के ऊपर मिलेगा। बात समझ रहे हो? ठीक है, एक सेकेंड यार। तो अगला सवाल है आप लोगों की स्क्रीन पे, चलिए आंसर बताइए, कुछ ज्यादा ही जूम हो रखा है ये, आंसर बताना सब लोग। क्या कहता? ऑब्फस्केट का सिनोनिम, क्लैरिफाई, डिसेमिनेट, कंफाउंड या फिर एलिसिट। क्या हो जाएगा ऑब्फस्केट का मतलब? क्या होता है ऑब्फस्केट का मतलब? किसी को कंफ्यूज करना, to make something unclear, to make something unclear. क्या हो जाएगा आंसर? क्या हो जाएगा? क्लैरिफाई कह लो, ठीक है। कंफाउंड का मतलब क्या होता है? कंफाउंड का मतलब पहले बताएं क्या होता है? किसी को कंफ्यूज करना, ठीक है। कंफाउंड का भी तो मतलब होता है किसी को कंफ्यूज करना, तो ऑब्फस्केट का यहाँ पे आंसर हो जाएगा कंफाउंड, इसका मतलब होता है कंफ्यूज करना। क्लैरिफाई तो बिल्कुल इसका उल्टा हो गया, क्लैरिफाई का मतलब to make something very clear. Elicit का मतलब कोई चीज किसी के अंदर से निकलवाना, एलिसिट करना मतलब निकलवाना, किसी के अंदर की बात निकलवा ली आपने, टू ड्रॉ आउट समथिंग, ठीक है। और डेसिमिनेट का मतलब क्या होता है? डेसिमिनेट का मतलब किसी चीज को फैला देना लोगों के बीच में, टू स्प्रेड, ठीक है, फैलाने का सेंस होता है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन देखना। अरे चलो यार, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? इनएफेबल, ऑडाशियस, इनएक्सप्रेसिबल, प्रोफाउंड या फिर सुपरफ्लस। इनएफेबल का मतलब क्या है मेरे दोस्त? क्या होता है इनएफेबल? जल्दी से बताइए। अभी बताया था, जिस चीज को डिस्क्राइब ना कर सको, जिस चीज को डिस्क्राइब ना कर सको तो आंसर क्या हो जाएगा? इनएक्सप्रेसिबल। जिस चीज को एक्सप्रेस ना कर सको, ऑडाशियस, ऑडासिटी जिसके अंदर है, हिम्मत जिसके अंदर है। प्रोफाउंड का मतलब बहुत डीप नॉलेज, प्रोफाउंड, डीप, ठीक है। सुपरफ्लस का, सुपरफ्लस का मतलब होता है एक्स्ट्रा, ये सुपरफिशियल का उल्टा है प्रोफाउंड। सुपरफिशियल का मतलब जो चीज बहुत ही ऊपर ऊपर की है, प्रोफाउंड का मतलब बहुत डीप, ठीक। और सुपरफ्लस का मतलब जो चीज एक्स्ट्रा है, जिसकी रिक्वायरमेंट नहीं है, सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई। साइकोफैंट, साइकोफैंट कौन होता है ये? चापलूस, लोगों की चापलूसी करने वाला जिससे इसको फेवर मिल जाए। आइकोनोक्लास्ट मूर्तियों को तोड़ने वाला, लोगों के जो लोगों के बिलीफ्स होते हैं उनको तोड़ने वाला। पैरासाइट ऐसा लिविंग ऑर्गेनिज्म जो दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म पे सर्वाइव करे, कुछ पेड़ भी ऐसे होते हैं पैरासाइट। लैकी होता है चापलूस और रेक्लूज होता है जो अकेला रहना पसंद करता है, ठीक है। तो आंसर सीधे सीधे हो गया हमारा ऑप्शन नंबर सी, यहाँ पर चापलूस कहते हैं हम लैकी को, ठीक है। अगला सवाल देखिए, कहता है पर्नीशियस। भैया तेज चलना पड़ेगा, समय देख लो, सिर्फ पांच मिनट बचे हैं, पांचवें क्वेश्चन पे हो अभी, जल्दी से स्पीड बढ़ाओ भाई। Pernicious, benign, malignant, capricious, reticent. क्या होता है पर्नीशियस? बताइए बताइए। किसी को नुकसान पहुंचाने वाला, हार्मफुल, एग्जैक्टली यही मतलब होता है मैलिग्नेंट का, ठीक है। रेटिसेंट जो बहुत कम बोलता है, बहुत कम बातें करता है। कैप्रीशियस जिसका मूड चेंज होता रहता है बहुत जल्दी जल्दी। कैप्रीसी से याद रखना, कैप्रीसी बैग्स लड़कियों का देखो एक ब्रांड है बैग्स का, और कैप्रीसी, अ, मतलब लड़कियों से याद रखना कि मूड बहुत बदलता है भैया, लड़कियों का मूड चेंज होता रहता है ना, अभी खुश है और फिर गुस्सा कर रही है, ठीक है। तो याद रखना मूडी टाइप का पर्सन। बेनाइन बहुत नेक इंसान होता है, तो ये तो एंटोनिम हो गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वन, इनएफेबल। देखो क्वेश्चन वही है जो अभी आया था, बस ऑप्शन बदल गए क्योंकि शायद दो अलग-अलग एग्जाम्स में पूछा गया होगा। जो चीज एक्सप्लेन ना करी जा सके तो इसका आंसर क्या है? इनएक्सप्लिकेबल है।
सबको समझ में आ गया? वॉसीफेरस मतलब बहुत लाउड, जो बहुत तेज बोले, बहुत लाउड है, ठीक है। लोकैशियस जो बहुत ज्यादा बोलता है, लोकैशियस। और ट्यूमल्टस का मतलब कंफ्यूजन, नॉइज, डिसऑर्डर, अस्त व्यस्त, इसको हम ट्यूमल्टस कहते हैं। सही है, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं किसी को? राइट, आइए आइए अब मेरी बात को ध्यान से देखना। साइकोफैंट यहाँ पे, अच्छा ठीक है, ऑप्शन थोड़े से अलग कर दिए गए हैं। मैवरिक, पैरासाइट, लैकेडिसिकल या फिर आइकनोक्लास्ट। देखिए भाई कौन देता आंसर। सेम क्वेश्चन मत समझने की भूल करना यहाँ पे, मैं आपको बताऊंगी कैसे गेम करता है आपके साथ SSC यहाँ पर। लेट्स सी, नहीं समझ में आया क्या होगा आंसर? कहोगे अरे मैम पहले वाला तो ऑप्शन ही नहीं है जो आंसर था। अब मैं बताती हूँ, ये करता है SSC आपके साथ खेल। साइकोफैंट होता है बूट लिकर चापलूस। मैवरिक होता है बहुत ओपन माइंडेड पर्सन, ये तो हो नहीं सकता। आइकनोक्लास्ट होता है दूसरों के बिलीफ्स को तोड़ता है, ये तो नहीं हो सकता। लैकेडिसिकल बहुत आलसी है, आलसी टाइप का बंदा। अब पैरासाइट का एक और मीनिंग होता है। पैरासाइट वो इंसान है जो दूसरों के सपोर्ट पे जीवित है, दूसरों का सपोर्ट चाहिए इसको, तो चापलूस तो हुआ ना ये। चापलूस क्या करता है? चापलूस इसलिए तो करता है कि दूसरों का फेवर मिल जाए इसको, मदद मिल जाए इसको, तो ये सिनोनिम हो सकता है। पिछले में हमने क्यों नहीं मार्क किया पैरासाइट? क्योंकि बेहतर चॉइस थी। ये SSC का खेल जिसने समझ लिया उसके लिए एग्जाम क्लियर होना बहुत आसान हो गया। ये खेल अक्सर करता है, बस तभी मैंने ये एक सवाल यहाँ पे रखे हैं कि ये SSC का खेल मैं आपको दिखा पाऊं। ठीक है, तो क्लास को लाइक करते चलो फटाफट से, समय कम बचा है, तेज करना पड़ेगा। पर्नीशियस, बेनिफिशियस, मैग्नीशियन, मैलिग्नेंट, कैप्रीशियस, ये तो बिल्कुल सेम आ गए क्या? पर्नीशियस, इसके ऑप्शन कुछ ज्यादा ही सेम है लग रहा है, लगभग मुझे लगता है अल-, अलग-अलग सालों का ही होगा। पर्नीशियस का मतलब होता है हार्मफुल, तो ऑप्शन नंबर टू हो गया इसका आंसर। बेनिफिशियल का मतलब क्या है? बेनिफिशियल का मतलब फायदेमंद, कैप्रीशियस का मतलब जो मूडी और रेटिसेंट का मतलब जो कम बोलता है। ठीक है, देखिए भाई, मेलीफ्लुअस, कैकोफोनस, रेस्प्लेंडेंट, एनिग्मेटिक या फिर इंसिपिड, जल्दी से बताइए। मेलीफ्लुअस होता है जो कानों को सुनने में बड़ा अच्छा लगे, कानों को जो सुनने में बड़ा अच्छा लगे, बस इसी को हम बोल देते हैं मेलीफ्लुअस। सिनोनिम कैकोफोनस कानों को सुनने में जो बहुत खराब लगे, ठीक है, ऐसी चीज कहलाती है क्या? कैकोफोनस, बहुत खराब लग रहा है कानों को सुनने में। ठीक है, रेस्प्लेंडेंट का मतलब क्या होता है? रेस्प्लेंडेंट का मतलब बहुत ही ब्राइट है, चमकदार है। एनिग्मेटिक का मतलब क्या है? एनिग्मेटिक का मतलब बहुत ही पजली चीज है, और इंसिपिड का मतलब बिल्कुल टेस्टलेस। तो आंसर क्या हो सकता है यहाँ पे? एक ही पॉजिटिव वर्ड है ऑप्शन नंबर बी, ये पॉजिटिव है लेकिन ये तो बहुत ही शांत काम से रिलेटेड है। आंसर रेस्प्लेंडेंट हो सकता है यहाँ पे, वेरी ब्राइट, बहुत अच्छा, पॉजिटिव वे में, ठीक है, आखिरी सवाल है आपके पास, इनएफेबल गैरुलस, इनएक्सप्रेसिबल गैरुलस या फिर ट्यूमुल्टस। आंसर बताइए जरा, ये तो थोड़ा सा गड़बड़ सवाल है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा सा गड़बड़ है बट आंसर हम मार्क कर देते हैं। इनएक्सप्रेसिबल। गैरुलस कौन होता है? जो बहुत ज्यादा बोलता है, ठीक है, और ट्यूमुल्टस का मतलब होता है शोर शराबा, नॉइज डिसऑर्डर। ठीक है, थोड़ा सा गड़बड़ी है इस क्वेश्चन में, बाकी I think everything is clear to you आज का। सो, एंड अगर आपको याद ना हो तो स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस, फ्री स्पोकन इंग्लिश बैच आपका शुरू हो चुका है। समझ लो बिल्कुल बेसिक से हम चलेंगे, वर्ड सीखेंगे, सेंटेंसेस सीखेंगे, सब कुछ बेसिक से advance level of spoken English चलेगी यहाँ पर English with Ananya के ऊपर, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। हर दोपहर तीन बजे मंडे टू फ्राइडे, तीन बजे क्लास आज भी हुई थी, तीन बजे कल भी होगी, तो तीन बजे आ जाना है यहाँ पर। और पहली बार आए हो तो चैनल को कर लो फटाफट से सब्सक्राइब। नेफारियस होता है एक बहुत ही विकेड, बहुत ही क्रूअल पर्सन, लोगों को नुकसान पहुंचाने वाला, तो इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? अल्ट्रुइस्टिक। तो इसका बिल्कुल उल्टा, अल्ट्रुइस्टिक का मतलब है बहुत ही नेक इंसान, लोगों की मदद करने वाला इंसान, ठीक है। बाकी इंसाइडियस है लोगों को छुप के नुकसान जो पहुंचाता है, छुप के नुकसान पहुंचाने वाला। मेरिटोरियस, मेरिट के बेसिस पे है ना, जो अवार्ड डिजर्व कर रहा है, मेरिट डिजर्व कर रहा है। इग्नोमीनियस, इग्नोमीनियस का मतलब होता है, पता है क्या होता है इग्नोमीनियस का मतलब? जल्दी से बताओ। इग्नोमीनियस का मतलब होता है, समझ लो जो बहुत ही, आप कह सकते हैं जो डिसग्रेस डिजर्व करे, जिसकी लोग इज्जत ना करें, इग्नोमीनियस है, ठीक है। सबके मैं आपको मीनिंग्स दूंगी इस तरीके से, पीडीएफ में सारे मीनिंग्स मिलेंगे, तो English with Ananya का टेलीग्राम जरूर से ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम आपके देखो यहाँ पे स्लाइड्स पे दोनों ही सोशल मीडिया लिखे हैं, जिससे कि आप मुझसे कनेक्ट कर पाओ, ठीक है। बताइए लेथार्जी, एनवी, एक्सुबरेंस, अलाक्रिटी, एब्यूलियंस, जल्दी जल्दी से बताइए फटाफट से सभी लोग। लेथार्जी मतलब आलसी, आलस, ठीक है। एनवी का मतलब भी होता है फीलिंग ऑफ बोर्डम, पक रहे हैं, बोर हो रहे हैं, that feeling is called envy. Exuberance का मतलब होता है बिल्कुल एकदम खुश हैं, है ना, जोश है। एलाक्रिटी का मतलब तत्परता, और एब्यूलियंस का भी मतलब विद इन हाई स्पिरिट्स। ये तीनों ही एंटोनिम्स हो गए किसके? लेथार्जी के। एक्सुबरेंस, एलाक्रिटी, एब्यूलियंस मतलब बिल्कुल जोश में कोई काम कर रहे हो तो, है ना, बिल्कुल जोश के साथ। तो answer is option number one, that is envy. ठीक, चलिए नेक्स्ट वन, सरप्टिशियस। बताओ भाई, कोशिश करिए और आंसर दीजिए। Let's see, surreptitious, flagrant, clandestine, audacious, ephemeral.
बहुत ही सीक्रेटिव वे में कुछ करना, सीक्रेट छुपा के, दैट इज सरप्टिशियस। फ्लैजरेंट, फ्लैजरेंट का मतलब जानते हो क्या होता है? जो चीज बहुत ही नोटिसेबल है, बहुत ही शॉकिंग तरीके से नोटिसेबल है। क्लैंडस्टीन का मतलब भी छुपा कर होता है, और डैशियस का मतलब हिम्मत वाला, और एफेमरल का मतलब है जो बहुत ही कम समय के लिए टिके। तो आंसर तो यहाँ पर सीधे सीधे हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा? ऑप्शन नंबर टू। ये दोनों ही सीक्रेटिव वे में होने वाली चीजें हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखो भाई, कहता है ubiquitous, ubiquitous, esoteric, pervasive, mundane, enigmatic. जल्दी से बताओ यूबिक्विटस, जल्दी जल्दी से आंसर देंगे सब, क्या हो जाएगा बताएँ भाई। यूबिक्विटस, तेजी से आंसर करो यार, कमेंट सेक्शन में इतना सन्नाटा दिख रहा है तुम लोगों का, तेजी से स्पीड अप जल्दी। यूबिक्विटस क्या मतलब होता है इसका? जो हर जगह दिखे भाई, जो हर जगह चीज दिख रही है वो है। क्लियर है? तो परवेसिव आंसर हो जाएगा, परवेसिव, ठीक। इजोटेरिक का मतलब है जो बहुत ही कम लोगों को समझ में आए, अंडरस्टूड बाय अ फ्यू, बहुत कम लोगों को, तो ये एंटोनिम हो गया। मंडेन मतलब बहुत ही बोरिंग, और एनिग्मेटिक का मतलब क्या होता है? जो चीज मिस्टीरियस है, बहुत लोग को समझ में नहीं आ रही है, तो ये भी एंटोनिम है, ये तो बोरिंग। तो answer is option number B, pervasive, जो सब में फैला हुआ है, मतलब सबको पता है, हर जगह है, ठीक है। तो answer is option number B. Next one कहता है belligerent, pacifist, placid, truculent, concordant. बताइए जरा, देखें कौन दे सकता आंसर इसका, जल्दी जल्दी से बताओ। ठीक है, आइए। कहता है सवाल बेलीजरेंट, बेलीजरेंट ये रूट ही बता रहा है लड़ाकू है इसका मतलब। बेलीजरेंट का मतलब लड़ाकू, और ट्रक्यूलेंट का भी मतलब होता है जो हमेशा लड़ना चाहता है, लड़ाकू टाइप का। पैसिफिस्ट कह लो, ठीक है, प्लासिड कह लो, कॉन्कॉर्डेंट कह लो, ये तीनों आपस में एक दूसरे से सहमत है, शांति बना के रख रहे हैं, तीनों का मतलब शांति, हार्मनी, तो ये तीनों ही इसके एंटोनिम्स हो गए। ठीक, नेक्स्ट देखना जरा, कहता है munificent, parsimonious, benevolent, penurious, magnanimous. बताओ जरा जल्दी जल्दी से। Munificent is a term, parsimonious, benevolent, penurious या फिर मैग्नानिमस, बताएँ भाई।
बहुत ही उदार, इसको हम कहते हैं म्यूनिफिशिएंट, बहुत उदार। तो सिनोनिम तो बेनेवलेंट हो जाएगा। पार्सीमोनियस होता है एक्सट्रीम लेवल ऑफ कंजूस, बहुत ज्यादा कंजूस, ठीक है। पेन्यूरियस जिसके पास चीज की कमी है, गरीब है। और मैग्नानिमस होता है जो पावर का भूखा है, पावर जिसको बहुत सारी चाहिए, ठीक है। अ, वैसे मैग्नानिमस हम आप कह लीजिए थोड़ा दिल जिसका बड़ा होता है वैसे उसको भी कहते हैं, ठीक है। बट अगर बेटर चॉइस की मैं बात करूँ ना तो बेटर चॉइस यहाँ पर आपकी बेनेवोलेंट ही है, ठीक है। या तो ये दोनों वर्ड साथ में आएँगे नहीं, बट अगर वैसे मैं बेटर चॉइस की बात करूँ ना तो बेटर चॉइस इज बेनेवोलेंट। म्यूनिफिशिएंट से बेटर, मैग्नानिमस से बेटर चॉइस है यहाँ पर म्यूनिफिशिएंट के केस में। वैसे ये दोनों वर्ड साथ में नहीं आएँगे जहाँ तक, ठीक है, एक ही सवाल में। अभी क्वेश्चन फ्रेम किया है मेरे एसएमई ने तो शायद दोनों रख दिए हैं गलती से, ठीक है, साथ में नहीं आएँगे। चलिए नेक्स्ट देखो भाई, सैंग्विन, पेसिमिस्टिक, मेलनकोलिक, ऑप्टिमिस्टिक या फिर यूफोरिक, बताइए। <clears throat> मैग्नानिमस मैंने आपको मेगालोमेनिया बता दिया था, दैट इज डिफरेंट, ठीक है। पावर वाला नहीं, उदार ही होता है आपका, ठीक है, मैग्नानिमस। चलिए सैंग्विन, ये तो बहुत सिंपल टर्म है। पेसिमिस्टिक, मेलनकोलिक, ऑप्टिमिस्टिक, यूफोरिक, बहुत ही होपफुल बंदा जिसको बहुत ही उम्मीद है चीजों से, है ना, बहुत ही ऑप्टिमिस्टिक टाइप का। तो आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्टिमिस्टिक। पेसिमिस्टिक इसका जस्ट उल्टा, बहुत ही निराशावादी, हर चीज में नेगेटिव सोचने वाला, ठीक। मेलनकोलिक, मेलनकली सैडनेस से रिलेटेड है, ठीक है। यूफोरिक का मतलब क्या है? यूफोरिक का मतलब happiness, extreme level of happiness, that is euphoria, सही है। तो आंसर सीधा सीधा हो गया ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर, क्लियर। चलिए नेक्स्ट देखो, कहता है फ्लंकी, फेरिया, पैरासाइट, आइकनोक्लास्ट, लैकोडेसिकल। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा फ्लंकी। हम्म, फ्लंकी वो बंदा है जो लोगों की चापलूसी करता है जिससे कि उसको फायदा मिल जाए, बेनिफिट मिल जाए, ठीक है। लोगों की चापलूसी करेगा जिससे कि उसको बेनिफिट मिल जाए। तो आंसर क्या हो जाएगा? फेरिया, पैरासाइट, आइकनोक्लास्ट, लैकोडेसिकल। पैरासाइट, ये बंदा दूसरों पे डिपेंड होता है अपने फेवर्स के लिए, अपने फायदे के लिए, पैरासाइट, ठीक है। फेरिया तो समझ लो सोशली किसी को रिजेक्ट कर देना। आइकनोक्लास्ट का मतलब जो मूर्ति वगैरह तोड़े, दूसरों के बिलीफ्स का मजाक उड़ाए। पैरासाइट तो बता ही दिया था। लैकोडेसिकल क्या होता है? अ, थोड़ा सा आलसी, लेजी टाइप का पर्सन, लैकोडेसिकल है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है एब्यूलिएंट, क्या मतलब होता है एब्यूलिएंट का? मोरोस, जुबिलेंट, वेक्स्ड या फिर लोकेशियस। जल्दी जल्दी से, टाइम कम बचा है, समय रेड हो गया है, देखिए और बताइए।
एब्यूलिएंट, बहुत खुश, full of spirits, full of happiness, ठीक है, तो क्या हो जाएगा? जुबिलेंट। मोरोस, वेक्स्ड, ये दोनों ही नेगेटिव टर्म्स हैं। मोरोस और वेक्स्ड दोनों का ही मतलब क्या है? ग्लूमी, इल टेम्पर्ड, गुस्सैल, एंग्री, इरिटेटेड। लोकेशियस जो बहुत बातें करता है, टॉकेटिव पर्सन, सही है, ठीक है। आखिरी सवाल देखिए, perfidious, loyal, treacherous, candid, gregarious. बहुत बढ़िया सवाल और बहुत सिंपल, मतलब बहुत पूछा बहुत जाता है ये क्वेश्चन। परफीडियस बताइए, लोगों को ठगने वाला, ट्रेशरस भी लोगों को ठगने वाला, ठीक है। लॉयल बिल्कुल वफादार, इसका उल्टा, कैंडिड बिल्कुल फ्रैंक, ग्रिगेरियस जो लोगों के साथ उठना बैठना बहुत पसंद करता है, दोस्ती वोस्ती खूब निभाता है, ठीक है, अपने जैसे लोगों के साथ उठना बैठना इसको बहुत पसंद होता है। इस ईडियम का आप लोग मुझे मीनिंग बताएँगे। पुल अ फास्ट वन, जानते हो क्या होता है इसका मतलब? Pull a fast one, pull a fast one, जब आप किसी को ट्रिक कर रहे होते हैं, किसी को बोलते ना बड़े तेज हो रहे हो, किसको बोलते हो? जो आपको लगता है सामने से ठगने की कोशिश कर रहा है आपको, तो कहते हैं बेटा बहुत तेज हो रहे हो, हमसे ये चालाकी नहीं चलेगी, इतने तेज मत बनो। तो बहुत तेज हो रहे हो, pull a fast one to trick someone, to try to trick someone, किसी को ठगने की कोशिश करना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखो भाई, क्या कहता, lie like a dying duck in a thunderstorm. ये कुछ ऐसे ईडियम है जो बहुत कॉमनली नहीं पूछे जाते हैं, लेकिन आजकल पूछे जा रहे हैं। बताइए जरा क्या कहते हैं इसको हम? Like a dying duck in a thunderstorm, क्या मतलब है इसका? Like a dying duck in a thunderstorm, like a dying duck in a thunderstorm, जल्दी जल्दी से बता दीजिए। बहुत ही निराश, निराश इंसान, मतलब डाइंग डक से ही आप समझ जाइए कुछ इसका नेगेटिव मीनिंग है। जो इंसान बिल्कुल निराश है, जिसको कोई उम्मीद नहीं है सफलता की, dejected person, option number 3, ठीक है। Lying like a dying duck is, is a very hopeless dejected person, ठीक। चलो नेक्स्ट क्या कहता, to paddle one's own canoe, to paddle one's own canoe, इसका मतलब क्या है जरा जल्दी से बताना। To paddle one's own canoe, क्या कहते हैं इसको हम?
Okay, paddle one's own canoe. Canoe बोले तो नाव, अपनी नाव खुद चला रहे हैं, मतलब आप इंडिपेंडेंट हैं, आपको किसी और की जरूरत नहीं है। पैडल वंस ओन कैनो, अपनी नाव खुद चला रहे हो, डिपेंड ऑन वन सेल्फ, सिर्फ आप अपने पे डिपेंडेंट हैं और किसी पे आप निर्भर नहीं हैं, ठीक है। इनमें से अगर किसी का आप स्टेटमेंट भी बना पाओ तो मजा आ जाए यार। कहता है look down upon, look down से ही आप समझ गए कि इसका मतलब है नीचा, ठीक है। तो लुक डाउन अपॉन समवन का मतलब क्या होता है, किसी को नीचा दिखाना, ठीक है, किसी को नीचा दिखाना, लुक डाउन अपॉन समवन क्या हो जाएगा, टू लुक फॉर समथिंग नहीं, consider someone inferior, consider someone inferior, किसी को छोटा समझना या किसी को नीचा दिखाना। कोई दिक्कत इसमें किसी को, किसी को छोटा समझना या किसी को नीचा दिखाना होता है to look down upon someone. Next देखिए, कीप अब्रेस्ट ऑफ समथिंग, सब लोग बताओ, कीप अब्रेस्ट ऑफ समथिंग, बताइए, कीप अब्रेस्ट ऑफ समथिंग, क्या लगता, जल्दी जल्दी से आंसर करिए भाई फटाफट से। Very good, very very good, बिल्कुल सही है। कीप अब्रेस्ट ऑफ समथिंग का मतलब है आप खुद को बिल्कुल अपडेटेड रख रहे हैं, आसपास क्या चीजें चल रही हैं, क्या हो रहा है, यू आर वेल अपडेटेड, ठीक है। तो आंसर होना चाहिए keep oneself updated, option number 2, ठीक है, खुद को अपडेट रखना चाहिए। नेक्स्ट देखो भाई, give a piece of one's mind, ये ऐसा ईडियम है लोग गेस नहीं कर पाते, लेकिन एग्जामिनेशन एग्जामिनर आपका बहुत पूछता है। Give a piece of one's mind, बताओ, give a piece of one's mind, बहुत जोर से डांटना किसी को, बहुत जोर से डांट देना किसी को, बस इसी को कहते हैं ना give somebody the peace of your, your mind, give somebody the peace of your mind, किसी को बहुत जोर से डांट देना। आंसर हो जाएगा rebuke someone strongly, to rebuke someone strongly, बहुत जोर से डांट देना, ठीक है। नेक्स्ट देखो, कम टू द पॉइंट, जल्दी से कम टू द पॉइंट, ये तो एक सेकंड में आंसर कर लोगे। क्या कहना, सीधे मुद्दे पे आना, कि भाई सीधे पॉइंट पे आओ ना, मुद्दे पे आओ ना, तो come to the point is, come to the point is सीधे मुद्दे पे आना। क्या हो जाएगा, speak plainly about the real issue. कुछ लोग की आदत होती है इधर उधर की बात करने की, तो उन्हीं के लिए यूज है ये, ठीक है। नेक्स्ट देखो, एट लार्ज, ये बताना जरा, if somebody somebody is at large तो इसका क्या मतलब है, बताइए।
The burglar was at large, छुट्टा घूम रहा था। एट लार्ज का मतलब एकदम खुला घूम रहा है, किसी ने उसको पकड़ा नहीं है। खुला घूम रहा है, किसी ने पकड़ा नहीं है, नॉट कॉट। बर्गलर को किसी ने पकड़ा नहीं है, not caught. Option number C is right. ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखो भाई, कट एंड ड्राइड, बताएँ कट एंड ड्राइड, बताइए कट एंड ड्राइड, जल्दी से। आप खुद सोचिए, किसी चीज को काट के सुखाया गया है, किसी चीज को काट कर सुखाया गया है, कट एंड ड्राइड, काट कर सुखाया गया है, कट एंड ड्राइड। ठीक है, क्या हो जाएगा, मतलब कोई चीज एकदम तैयार है, पहले से डिसाइडेड है, पहले से निश्चित है, बिल्कुल तैयार है कोई चीज, तो इसको हम बोलते हैं कट एंड ड्राइड। अरे ये तो एकदम तैयार है, cut and dried, already decided. ठीक है, the venue of the party is cut and dried. ठीक, चलिए नेक्स्ट देखो भाई, make off with something, to make off with something, जल्दी से बताइए, make off with something, to understand, to run away, to discover और टू ट्रांसफर। मुझे लगता है ईडियम, वैसे ये तो शायद आखिरी है, ईडियम्स मुझे और रखने चाहिए, हम लोग फास्ट कर लेते हैं ईडियम्स। स्टेटमेंट बनाया करो यार, तुम लोग स्टेटमेंट बनाओगे तभी तो याद रहेगा। मेक ऑफ विद समथिंग मतलब भाग जाना, ठीक है, भाग जाना। He made off with all his belongings, he made off with all his belongings, अपना सारा सामान लेकर वो भाग गया। Option number B, to run away. एक पीडीएफ वगैरह मैं क्लास के एंड में बताऊँगी कहाँ मिलेगा। पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन के ऊपर, क्या कहता है, kill two birds with one stone. तो kill two birds with one stone, जरा देखिए और बताइए। तो पता नहीं क्या सेटिंग है यार इस कैमरे की, समझ नहीं आता। Kill two birds with one stone, इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं एक तीर से दो शिकार। क्या बोलते हैं इसको हम? एक तीर से दो शिकार। मर्डर्स मत मार्क कर देना, है ना, to, to plan two murders, नहीं नहीं, मर्डर से रिलेटेड नहीं है ये, हो जाएगा to achieve two results within a single effort. एक कोशिश करी और दो चीजें मिल गई। अब जैसे तीन बजे वाली हमने क्लास करी है, ठीक है, तीन बजे वाली क्लास करने में हमारा एग्जाम तो तैयार हो रहा है इंग्लिश में, और हमको अपना खुद का जो लाइफस्टाइल, अपनी पर्सनालिटी हम सुधार पा रहे हैं। इंसान की पर्सनालिटी में चार चाँद लग जाते हैं अगर उसको थोड़ी सी अंग्रेजी बोलनी आती है तो। ठीक है, आइए next one, bring to light. Bring to light, जल्दी से स्पीड अप, फटाफट से आंसर करिए कमेंट बॉक्स में। ब्रिंग टू लाइट का मतलब क्या है?
भैया जरा इस पे प्रकाश डालिए, सुना होगा आपने। भैया जरा इस पे प्रकाश डालिए, प्रकाश डालिए मतलब किसी चीज को रिवील करना, किसी चीज के बारे में सबको बता देना, रिवील कर देना, इसको कहते हैं प्रकाश डालना किसी चीज पे। रिवील क्लियरली क्या हो जाएगा? Reveal clearly, option number C is the right answer. बोलो कोई शक? रिवील क्लियरली, कोई शक इसमें किसी को? आगे चले, ठीक है, आइए नेक्स्ट देखा जाए क्या कहता। अ बेड ऑफ रोजेस, ये कहता है अ बेड ऑफ रोजेस। बताओ जल्दी से। यहाँ पे दोनों इडियम्स मैं हमेशा आपको साथ में याद कराती हूँ, bed of roses, bed of thorns. Bed of roses फूलों का सेज, फूलों का बिस्तर पे मस्त सो रहे हो, मतलब बहुत सुकून की लाइफ है, बहुत प्लेजरेबल लाइफ है। बेड ऑफ थॉर्न्स मतलब कांटों की सेज, कांटों की सोच है मतलब your life is full of difficulties, बहुत प्रॉब्लम आपको झेलनी पड़ रही है, ठीक है। तो an easy and happy situation को हम क्या कह सकते हैं? हम कह सकते हैं it's a bed of roses. After getting selection, trust me, your life will be a bed of roses. After being self-independent or after being independent, your life will be a bed of roses. थोड़ा सा एक दो साल खुद को कष्ट दे लो, क्योंकि यही एक दो साल तो पूरी लाइफ बनाने वाले हैं। तो एक दो साल खुद को थोड़ा सा, मतलब खुद को बेड ऑफ थॉर्न्स पे रख के देखो कि बाकी पूरी लाइफ बेड ऑफ रोजेस पे ना हो तो बताना। एक बार खुद के हाथ में खुद के पैसे आ जाते हैं ना, ठीक है। इससे मुझे याद आया कि मैं आपको एक सेशन लेने वाली हूँ, तुम लोग कमेंट करके प्लीज मुझे बताना कि ये सेशन चाहिए कि नहीं। मैंने एक मेरे दिमाग में आ रहा था कि मैं आप लोग को ये भी बता पाऊँ कि पढ़ते पढ़ते क्या आप लोग अर्निंग भी कर सकते हैं क्या। ये कोई नेटवर्क मार्केटिंग वगैरह नहीं है, स्टूडेंट्स वाली चीज़ है जो स्टूडेंट्स कर पाते हैं। मैं कुछ सोच रही थी कि स्टूडेंट्स के पास ऐसा कुछ होना चाहिए, मतलब हम सब, मैं इनफैक्ट मैंने भी किया है कि पढ़ाई के साथ साथ मैं कुछ चाहूँ कि मैं कुछ अर्न कर पाऊँ, तो कुछ ऐसे तरीके मैं आप लोग को बता पाऊँ जो स्टूडेंट्स कर सकते हैं पढ़ाई के साथ साथ in order to earn some pennies. अपनी कोचिंग की फीस दे दी, अपनी ट्यूशन की फीस दे दी, मॉक टेस्ट की फीस दे दी, इसके लिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना आप लोग को ये सेशन चाहिए है कि नहीं चाहिए है, ठीक है। चलिए, क्लोज फिस्टेड पर्सन कौन होता है? अ क्लोज फिस्टेड पर्सन, मुट्ठी बंद है, भैया पेमेंट कर दो, पैसे ही नहीं है यार, पैसे ही नहीं है। तो who is a close fisted person? मुट्ठी हमेशा इसकी बंद रहती है, कभी खुलती नहीं है लोगों के लिए, है ना। मुट्ठी बंद है मतलब बड़ा ही कंजूस इंसान है, और very miserly person, close fisted person, ठीक है। माइजरली पर्सन को बोला जाता है अ क्लोज फिस्टेड पर्सन, सही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखो भाई, to flog a dead horse, इसको क्या कहते हैं? To flog a dead horse, सोचो और बताओ। फ्लॉग अ डेड हॉर्स, बताइए। हिंदी में हम बोलते हैं गड़े मुर्दे उखाड़ना। गड़े मुर्दे उखाड़ने से आज तक किसी को कोई प्रॉफिट मिला है, कोई बेनिफिट मिला है क्या? खुद सोचो और बताओ।
बताइए। क्या हो जाएगा? फ्लॉग अ डेड हॉर्स, गड़े मुर्दे उखाड़ना, अपना टाइम वेस्ट करना, ऐसी चीजों के बारे में बात करना जिसपे आपका कोई वो नहीं है, कोई कंट्रोल नहीं है, पुरानी चीजों को उखाड़ रहे, उखाड़ रहे इन द सेंस छेड़ रहे हो, पुरानी चीजों को छेड़ रहे हो, लड़ाई झगड़े उठा रहे हो, टॉपिक उठा रहे हो, कोई प्रॉब्लम मतलब कोई उससे आपको बेनिफिट नहीं मिलना, तो गड़े मुर्दे उखाड़ना, अपना टाइम वेस्ट करना। ठीक है, नेक्स्ट देखो क्या कहते हैं इसको हम, to take the bull by the horns. बड़ा ही सिंपल और बढ़िया सवाल है। Take the bull by the horns, भागते भागते बुल आपके सामने गुस्से में आ रहा है और आपने उसको हॉर्न से पकड़ लिया, मतलब सोचिए सोचिए, to take the bull by the horns, भागते भागते बुल आ रहा, आपने उसको हाथ से पकड़ लिया है, मतलब आपने मुश्किल को सामने से ब्रेवली हैंडल कर लिया है, हैंडल डिफिकल्टीज, सामने से मुश्किल को आपने हैंडल कर लिया है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, to add fuel to the fire, ये पूछे गए ही ईडियम्स करा रही हूँ आपको, सिर्फ वो ईडियम्स जो एग्जाम में पूछे जाते हैं बार बार। To add fuel to fire, इसको हम कहते हैं आग में घी डालना, आग में घी डालने का काम करना। अब मम्मी गुस्सा है, मम्मी से कहते हैं मम्मी आज जरा चाय बना देती तो मम्मी थोड़ा ठीक रहता, मम्मी एकदम बढ़िया चाय बना देंगी, है ना, एकदम मस्त। मम्मी गुस्से में जरा बोल के दे, मम्मी जरा चाय बना देती है, <laughs> तो it will be like to add fuel to fire, आग में घी डालना, और मिलेगा आपको एक फ्लाइंग चप्पल, है ना। तो क्या हो जाएगा answer, to make bad situation worse, option number B सही है। चलो नेक्स्ट वन इज अप, आंसर बताइए भाई। हॉब्सन्स चॉइस, हॉब्सन्स चॉइस, देखिए भाई कौन दे सकता आंसर। हॉब्सन्स चॉइस मतलब कोई चॉइस ही नहीं है भाई। दुकान गए हैं हम टमाटर खरीदने, किसी के पास टमाटर ही नहीं है, एक के पास है सड़े सड़े, लेकिन अब हमको तो भैया बनाना है टमा-, टमाटो प्यूरी, हमको तो टमाटो प्यूरी चाहिए है, तो भैया वो सड़े टमाटर में से छांटने पड़ेंगे। तो दैट्स माई हॉब्सन्स चॉइस, मतलब एक ऐसा ऑप्शन कि आपको, आपके पास बेसिकली कोई ऑप्शन है ही नहीं उसके अलावा, तो इसको हम कहते हैं Hobson's choice, apparently free choice when there is no real alternative. ठीक है, हाँ जी, चलिए भाई नेक्स्ट देखो, कहता है चिकन हार्टेड। चिकन हार्टेड किसको कहते हैं? Who is a chicken hearted person, बताइए।
चिकन देखा है सबने, मुर्गी का बच्चा बड़ा कोमल सा सॉफ्ट सा होता है, छोटा सा। मुर्गी का बच्चे जैसा किसी का अगर दिल है तो मतलब उसका दिल बहुत नाजुक, बहुत कमजोर है, और जिसका दिल कमजोर है वो है अति डरपोक, महाडरपोक, काउवर्डली। कौन है वो पर्सन? सच पर्सन इज काउवर्डली। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए काउवर्डली है ये पर्सन, राइट। चलो नेक्स्ट देखो भाई, by and by. By and by मतलब बताइए जरा, बाय एंड बाय क्या मतलब है इसका? एकदम धीरे धीरे आराम से, ठीक है, धीरे धीरे आराम से, तो बस इसी को हम कहते हैं क्या? बाय एंड बाय, धीरे धीरे आराम से, बस इसी को बोला जाता है बाय एंड बाय। तो राइट आंसर इज ग्रेजुअली, ठीक है। आई विल, मतलब you all will learn English, you all will learn speaking English by and by, मतलब धीरे धीरे आप लोग स्पोकन इंग्लिश भी सीख जाएँगे। तो by and by you will learn spoken English as well with me. आज मैंने स्पेलिंग्स रखी हैं, आइए भाई स्पेलिंग्स रखी हैं, देखते हैं कौन इसका आंसर दे सकता है। एकदम तेजी पकड़ लीजिए और आंसर दीजिए सब लोग। स्पेलिंग्स कह रहा है किसकी स्पेलिंग गलत है, बताइए बताइए। एक सेकेंड, एक सेकेंड, वेट, यहाँ पर मिसस्पेल नहीं यार, सही स्पेलिंग पूछ रहा होगा। एकोमोडेट सही स्पेलिंग पूछ रहा होगा, मिसस्पेल्ड नहीं है यार, ये तो सारे एक ही स्पेलिंग दी है, करेक्टली स्पेल्ड। अकोमोडेट की स्पेलिंग में डबल सी होता है, डबल एम होता है, ठीक है, डबल सी और डबल एम होता है, that is why the right answer is option number one. Accommodate की spelling is A double C O double M O D A T E. कोई दिक्कत इसमें किसी को? ठीक है, चलिए आंसर यहाँ पे गलत मार्क है, option number one should be right. ठीक है, नेक्स्ट देखो भाई, एक सेकेंड का आंसर है, जल्दी से बताइए।
फटाफट से। क्या वर्ड है ये? इनोसेंट सबको पता है। इनोसेंट की सही स्पेलिंग लिखकर दिखाया करो मुझे। कमेंट सेक्शन में हमेशा आपको सही स्पेलिंग लिखनी है। जब तक स्पेलिंग नहीं लिखोगे काम कैसे चलेगा? ठीक है? So the right spelling of innocent is I double N, देखना, I double N O C E N T, innocent, I double N O C E N T, innocent. ठीक है, चलो नेक्स्ट देखो भाई। मासूम, इनोसेंट का मतलब मासूम, मासूम। और मैंने अच्छा अकोमोडेट का मतलब नहीं बताया। अकोमोडेट का मतलब होता है किसी को राहत देना, किसी को शेल्टर देना, किसी को आश्रय देना, शरण देना, अकोमोडेट होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए। ये double double words, double double जो इसमें लेटर आते हैं ना, ये वाले वर्ड्स बहुत आते हैं। बताइए जरा, देखें और बताएं फटाफट से सब लोग। चलिए देखा आपने, वेरी गुड। क्या एम्बैरेस की स्पेलिंग भाई, एम्बैरेस की स्पेलिंग क्या होता है? डबल, कौन सा लेटर डबल होता है, कौन सा सिंगुलर होता है? B A double R A double S. ठीक है, ई एम बी ए, हाँ जी हाँ जी हाँ जी, E M B A double R A double S. जैसे अकोमोडेट में दो बार डबल आ रहे थे, एम्बैरेस में भी क्या होता है, दो बार, E M B A double R A double S, double R A double S. Option number one is right. ठीक है, option number one is right, कोई दिक्कत इसमें? Option number one is right, not two. ठीक है, अगला सवाल देखिए, किसकी स्पेलिंग पूछी गई है? द स्पेलिंग ऑफ ब्यूरोक्रेसी, जल्दी से बताइए। एम्बैरेस का मतलब होता है किसी को शर्मिंदा कर देना। ठीक है, लिखिए जरा spelling of bureaucracy, bureaucracy, bureaucracy. Bureau की स्पेलिंग क्या होती है? B U R E A U, B U R E A U, ये ब्यूरो है। C R A C Y, cracy. Bureaucracy समझ लो वो सरकार है जहां पर ब्यूरोक्रेसी वो गवर्नमेंट है जहां पर इलेक्टेड लोग रूल नहीं करते हैं, जो ऑफिशियल्स होते हैं वो सरकार चलाते हैं, ये होती है ब्यूरोक्रेसी। ठीक है, इसका अच्छा सही है। नेक्स्ट देखिए, बताइए आंसर।
Definitely. What's the spelling of definitely? Definitely का मतलब you are sure about something, आप किसी चीज को लेकर बिल्कुल श्योर हैं। D E F I N I T E L Y, ये है definitely. D E F I N I T E L Y, definitely. ठीक है, चलो नेक्स्ट देखो, बहुत गलत होता है इसमें द स्पेलिंग ऑफ मेंटेनेंस। बताइए जरा, maintenance, maintenance, M A I N main, T E maintenance, N A N C E, maintenance, M A I N T E N A N C E, T E N A N C E होता है। सो ऑप्शन नंबर 1 इज राइट, मेंटेनेंस। किसी चीज का क्या करना, मेंटेनेंस करना मतलब उसको सही करना, ठीक करना, मेंटेन करना। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखो भाई, बताओ क्या स्पेलिंग होती है अकर्ड की? क्या होती है स्पेलिंग अकर्ड की? O double C U double R E D, O double C U double R E D, this is the spelling of occurred. ठीक है, सो राइट आंसर इज ऑप्शन नंबर 1। कोई दिक्कत? ठीक है, चलिए नेक्स्ट वन, किसी चीज का होना। ठीक है, नेक्स्ट देखो भाई, द वर्ड इज कॉन्सेंशियस, इट्स कॉन्सेंशियस, बताइए कॉन्सेंशियस, जो अपने काम को बहुत ईमानदारी से, बहुत लगन से करता है, बस वही होता है कॉन्सेंशियस, बहुत लगन से अपना काम करने वाला। ठीक है, कॉन्सेंशियस, सी ओ एन एस, ठीक है, सी आई ई एन, कॉन्सेन, टी आई ओ यू एस, शस, कॉन्सेंशियस, सी ओ एन एस सी आई ई एन टी आई ओ यू एस, कॉन्सेंशियस।
C O N S C I E N T I O U S, conscientious, option number 1, C I E N T I O S, conscientious. ठीक है, चलिए इसमें भी गलत मार्क है, ऑप्शन नंबर 1 इज राइट। नेक्स्ट देखिए भाई, नेसेसरी, नेसेसरी बताइए, सब लोग बताइए नेसेसरी। ये तो बहुत सिंपल है, N E C E S S A R Y, necessary का मतलब जो चीज जरूरी है वो नेसेसरी है, जरूरी चीज। ठीक है, नेक्स्ट देखिए कौन सा वर्ड है ये, बताइए जरा देखकर, बताओ भाई क्या होना चाहिए। नेसेसरी, एग्जैजरेट, ई एक्स ए, एग्जैजरेट में एक सेकेंड, एक सेकेंड, आंसर खुल गया, वो आंसर खुल गया, वो भी आंसर गलत मार्क है। जरा आप लोग मुझे बताइए क्या होगा आंसर, क्या ये होती है एग्जैजरेट की स्पेलिंग? आप लोग सही स्पेलिंग लिखिए फटाफट से, व्हाट्स द स्पेलिंग ऑफ एग्जैजरेट, स्पीड अप। क्या होती है, कौन सा लेटर डबल आता है? गुड गुड वेरी गुड, जी डबल आता है, एब्सोल्युटली राइट। ठीक है, तो स्पेलिंग क्या होगी? A X A G G E R A T E, this is the spelling of exaggerate, A X A G G E R A T E, exaggerate. Clear है? चलिए आज का जो पहला वर्ड है वो है टीडियस। टीडियस, टीडियस का मतलब होता है वो चीज जो बड़ी लंबी है, बोरिंग है और थकाऊ है। I do not take very long vocabulary classes because I think they are tedious. मैं बहुत लंबी लंबी आपकी vocabulary classes नहीं ले रही हूँ चैनल पे, जिससे क्योंकि मुझे लगता है ना बड़ी थकाऊ सी होती है मेरे लिए और आपके लिए भी। तो टीडियस आप इसको याद कैसे रख सकते हैं, जरा ध्यान दीजिएगा सब लोग। आपका याद करने की एक ट्रिक मैं आपको बताऊंगी निमोनिक्स के थ्रू। बचपन में टेडी से खेलते खेलते टायर्ड हो जाते थे, है ना? बचपन में खेलते बहुत ज्यादा है, टेडी लेकर खेले जा रहे हैं, खेले जा रहे हैं, तो टायर्ड हो गए। तो टेडी से खेलते खेलते टायर्ड हो गए टीडीएस, टेडी से खेलते खेलते टायर्ड हो गए टीडीएस। अब मन नहीं करता, इतना थक चुके हैं, बोर हो चुके हैं टेडी से कि अब मन नहीं करता टेडी से खेलने का। घर में कितना भी खूबसूरत सा टेडी बियर क्यों ना रखा हो, वो कोने में रखा रहता है, पड़ा रहता है बेचारा।
है ना। तो टेडी से अब हम लोग बोर हो चुके हैं, टेडी हमारे लिए टीडीएस बन चुका है, याद रहेगा। सिनोनिम्स क्या हो सकते हैं इसके? टीडीएम हो सकता है, एनवी हो सकता है, ये सब इसके क्या है, सिनोनिम्स है गाइस, ठीक है। टीडीएम ले लीजिए, एनवी ले लीजिए। और एंटोनिम क्या होता है? एब्यूलियंस। एब्यूलियंस का मतलब बिल्कुल जोश में, जोशीला। और इलेक्ट्रिटी का मतलब होता है तत्परता, तेजी। अब जिस चीज में बहुत इंटरेस्ट हो तो उस चीज को करने में आपकी इलेक्ट्रिटी होती है, एकदम तत्पर है कि भैया हम तैयार हैं, तुम बताओ हम कर देंगे तुरंत, दैट इज इलेक्ट्रिटी, ठीक है। तो ये एंटोनिम सिनोनिम्स है इसके, और टीडीएस हमें याद रहेगा टेडी से, ठीक है। चलो, और ये आपको पसंद आए तो इसको शेयर जरूर करना, मुझे पता चलनी चाहिए क्लास में यहाँ आप लोगों के उससे लाइक से और आप लोग की एनर्जी से मुझे पता चलेगा कि आपको इस क्लास की जरूरत है कि नहीं, ठीक है। आइए, ये नई चीजें आप ही के लिए आ रही हैं। फेशियस, फेशियस एक वर्ड होता है, फेशियस। आइए इसकी पहले हम ट्रिक देखते हैं। जोकर फेस बना के लोगों को हंसाता है, फेशियस बोलते ना कि ये तो मुंह बनाता रहता है अलग अलग तरीके के, देखा होगा आपने कुछ लोग को बस फेस बनाते रहते हैं, उल्टे सीधे फेस बना के लोगों को हंसाते रहते हैं, है ना। हमारे घर में हमारे भाइयों का बड़ा ही काम होता है कि है ना कि उल्टे सीधे मुंह बना के लोगों को चिढ़ा रहे हैं, हंसा रहे हैं। तो फेशियस, जो फेसेस बना के लोगों को चिढ़ाए, लोगों को हंसाए, मस्खरा टाइप का फेशियस है, मस्खरा। अब इसके सिनोनिम्स क्या क्या हो सकते हैं? ह्यूमरस, ह्यूमरस, जॉक्यूलर, दोनों का मतलब होता है फनी। एंटोनिम, ऐसा कोई भी वर्ड जिसका मतलब सीरियस हो, सीरियस, सोलेम, सेंसिबल, कुछ भी आप इसका एंटोनिम लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये थे सिनोनिम और एंटोनिम। जो फेस बनाता रहता है वो फेशियस है, मस्खरा है। ये हर एक वर्ड एग्जाम में कई बार पूछा गया है, याद रखना, ठीक है। और इसको सेंटेंस में यूज कर पाओ तो यार मजा आ जाए एकदम, ठीक है। आइए नेक्स्ट देखिए भाई, क्या कहता, इंपरेटिव। इंपरेटिव का मतलब ही होता है दोस्त इंपॉर्टेंट। इंपरेटिव, अब देखो इसको स्पेलिंग से ही आप सीख सकते हो, इंपरेटिव का मतलब ही है इंपॉर्टेंट, ठीक है। इंपरेटिव आईएमपी से याद रखोगे इंपॉर्टेंट, दोनों में ही आईएमपी आ रहे हैं। इंपॉर्टेंट को तो हम शॉर्ट में भी आईएमपी लिख देते हैं, है ना, अपने व्हाट्सएप वगैरह पे, इट्स वेरी आईएमपी मतलब इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। तो इंपरेटिव इज इंपॉर्टेंट, ये तो याद रहेगा। अब यहाँ पे इसके कुछ synonyms, avoidable, urgent, vital, unattain, unattainable कह रही हूँ, आप क्या कह सकते हो इसको, अनडिनाइबल, uh, जिस चीज को आप डिनाई नहीं करो तो वो भी हो सकता है क्या, वो चीज जरूरी है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एंटोनिम क्या है? ऑप्शनल, मतलब मर्ज हो करो मन हो ना करो। वॉलेंट्री, वैकल्पिक, मतलब वैकल्पिक है, आपके पास विकल्प है, मन हो करो मन हो ना करो, ये इसके एंटोनिम्स हो गए।
ठीक है, चले आइए नेक्स्ट देखो भाई। नेक्स्ट हमारे पास जो वर्ड है वो है G U L P gulp. Gulp का मतलब है घूंट पी लेना, गल्प इज घूंट पीना। चलो नेक्स्ट इसकी ट्रिक देखते हैं। गल्प गोलगप्पे से याद रखो, रखोगे। गोलगप्पे एक बार, एक बार में खा लेते हैं ना, गल्प करने का मतलब एक बार में खा लिया गोलगप्पा, तो गोलगप्पे से ही गल्प याद रहेगा आपको। सब खाते हैं गोलगप्पे, ठीक है, तो गोलगप्पे से आपको याद रहेगा जी यू एल पी गल्प, ठीक है। आइए, गल्प का मतलब सट से एक बार में पी लिया। स्वॉलो इसका सिनोनिम हो सकता है, ठीक है। एंटोनिम क्या हो सकता है? वॉमिट हो सकता है, स्प्यू हो सकता है, प्यूक हो सकता है, जितने भी उल्टी से बाहर निकालने वाले टर्म हैं, स्पिल, वॉमिट, है ना, स्प्यू, जितने भी ऐसे वर्ड्स हैं वो इसके एंटोनिम हो जाएँगे, ठीक है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट हमारे पास एक वर्ड है फ्यूशन, समझिएगा F U S T I N, fustian. अब इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है रूड। और आप इसको कैसे याद रख सकते हो, देखिएगा। ये लड़की किसी की बातों में फंसती नहीं है क्योंकि बहुत एरोगेंट है। आपने अक्सर देखा होगा ऐसी लड़कियाँ जो थोड़ी सी अकड़ू टाइप की रहती हैं, वो किसी की बातों में नहीं फंसती हैं, उनको कितना भी मना लो और उनसे फ्लर्ट कर लो। देखा होगा, नोटिस किया होगा आपने, क्लास में या आपकी कोचिंग में एक ऐसी लड़की होगी जो बिल्कुल अकड़ के बैठती होगी, इसको घंटा कितना भी फ्लर्ट कर लो इसको मतलब ही नहीं है, है ना। तो ये लड़की किसी से फंसती नहीं है, तो ये फ्यूशन है, फंसती नहीं है क्योंकि ये रूड है, फ्यूशन है, सही है, फंसती नहीं है तो फ्यूस्टन है। आइए, एरोगेंट, बोस्टफुल, ये इसके सिनोनिम्स हैं। एंटोनिम क्या है? मॉडेस्ट, बहुत ही काइंड, बहुत ही down to earth type. Timid ले लो, शाय ले लो, ये सब इसके एंटोनिम्स हैं, ठीक। नेक्स्ट देखिएगा, F E I G N feign, F E I G N feign. अब क्या होता था बचपन में, पहले थोड़ा ट्रिक देख लेते हैं। फॉरेन से आने के बाद लोग बहुत प्रिटेंड करते हैं, देखा होगा आपने, भैया कोई बाहर से पढ़ कर आ गया, ओ my god, excuse me, could you please mind me passing that duster please, मतलब कुछ ज्यादा ही प्रिटेंड करते हैं ना जो फॉरेन से आ जाते हैं। तो फॉरेन से आए हैं तो भैया फेनिंग तो करेंगे, प्रिटेंड तो करेंगे, तो याद रखोगे ना, रह रखोगे ना, फॉरेन से फेन, फेन का मतलब प्रिटेंड करना, दिखावा करना, नाटक करना, ठीक है। आइए क्या हो जाएगा, बचपन में स्कूल नहीं जाना होता था तो हम लोग फेन करते थे, नाटक करते थे, मम्मी बहुत पेट में दर्द है, मम्मी क्या पता है चक्कर ऐसा आ रहा है ना, मम्मी मैं क्या बताऊँ, अगर मैं स्कूल चली गई तो वहीं बेहोश हो जाऊँगी।
है ना। मम्मी आज पूरी रात पढ़ाऊं, मम्मी आज तो नहीं जा पाऊंगा, फेनिंग, है ना। तो प्रेटेंड ले लीजिए, शैम ले लीजिए, शैम का भी मतलब होता है नाटक करना। एंटोनिम का मतलब एक्चुअल, रियलिटी, ये सारे इसके एंटोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट वर्ड देखा जाए, L U R K, lurk. Lurk का मतलब होता है किसी चीज को छुपाना, ठीक है। ट्रिक देखते हैं सबसे पहले इसकी। लर्क आप याद रखोगे, लक से मिली चीजों को लोग छुपा के रखते हैं। लर्क, लर्क को बेसिकली हम प्रोनाउंस ही करते हैं इस तरीके से, लर्क, आर नहीं प्रोनाउंस हो रहा होता है, इट्स एक्चुअली लर्क। तो लक, लक से जो किस्मत से जो चीजें मिली होती हैं, अब वो कोई चीज हो या कोई पर्सन हो, लगता है ना कि ना लोगों को ना दिखाएं, इतना छुपा के रखें, बचा के रखें, नजर लग जाएगी। तो लर्क का मतलब है चीजों को छुपा के रखना, बचा के रखना, लर्क। सही है, याद रहेगा। एक वर्ड यहाँ पे लिखा है डिवाइसिव, ठीक है, डिवाइसिव, जरा ध्यान देना। डिवाइड एंड रूल आपने सबने सुना होगा, मतलब मुझे तो लगता ही नहीं कि इसमें मुझे कुछ भी बताने की जरूरत है। डिवाइड एंड रूल पॉलिसी आपने सुन रखी है, है ना। किनकी थी? अंग्रेजों की थी। इंडिया में बंटवारा बांटो, हिंदू मुस्लिम सब लड़ाओ आपस में और खुद रूल करो। That was divide and rule policy. तो डिवाइसिव से क्या याद रहेगा आपको? कॉन्फ्लिक्टिंग, बंटवारे वाली चीज जो होती है वो डिवाइसिव होती है, बंटवारे वाली चीज, ठीक है। एंटोनिम क्या हो सकता है इसका? अकॉर्डेंट हो सकता है, कॉन्कॉर्डेंट हो सकता है, अग्रीमेंट हो सकता है, जितने भी अग्रीमेंट वाले, हार्मनी, अग्रीमेंट, पीस, जितने भी वर्ड्स हैं वो सब, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा जरा, एक वर्ड है कॉन्जुरल, कॉन्जुरल, ठीक है। और कॉन्जुरल का चलिए यहाँ पे हम पहले ट्रिक देखते हैं। कॉन, सी ओ एन कॉन, वैसे सी ओ एन कॉन का मतलब ही होता है एक साथ, ठीक है। और जूरल का मतलब, जुगल का मतलब है जुगलबंदी। कॉन्जुरल है वैसे तो ये वर्ड, है ना। द वर्ड इज कॉन्जुगल, कॉन्जुगल, जुगल को आप कैसे याद रखोगे? जुगलबंदी से। जुगलबंदी का तो मतलब ही ना दोनों लोग साथ में गा रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं, साथ में कुछ करना, दैट इज जुगलबंदी। तो कौन जुगल मतलब साथ में, टुगेदर, है ना। जब लोग साथ में हैं, टुगेदर है, दे आर मैरिड, तो उनको आप कह सकते हो कॉन्जुगल, ठीक है। सिनोनिम बहुत सारे हो सकते हैं, जितने भी साथ वाले वर्ड्स हैं, मैरिटल है, कॉन्यूबियल है और टुगेदर है, एक्सक्यूज मी, ये जितने भी ऐसे वर्ड्स हैं जिनका मीनिंग है साथ में, वो सब, उन सब के लिए समझ लो वो सब इसके सिनोनिम्स है। और एंटोनिम जितने भी मैरिज के उल्टे वर्ड्स हैं, डाइवोर्स्ड, एंटोनिम है इसका, ठीक, क्लियर। कॉन्जुगल मतलब मैरिड, साथ में, ठीक है। चलिए फिर एक वर्ड आता है यहाँ पे, ध्यान दीजिएगा, there is a word encumbrance. ये बहुत आपका पूछा जाता है, ध्यान दीजिएगा, ये बहुत पूछा जाता है इनक्यूम्बरेंस। इसकी वर्ड की स्पेलिंग भी पूछी जाती है, एंटोनिम्स पूछे जाते हैं, सिनोनिम पूछे जाते हैं और इवन वर्ड वन वर्ड में पूछा जाता है। इनक्यूम्बरेंस से आप याद रख सकते हैं, इनक्यूम्बरेंस बोले तो इनकम, ठीक है, इनकम या पैसा कमाने के लिए काफी हर्डल्स पार करने पड़ते हैं, है ना। इनकम से आप याद रखोगे, इनकम, इनकम होती है मतलब बहुत सारी मुश्किलें पार करनी पड़ रही है। तो इनक्यूम्बरेंस का मतलब ही होता है something that lean that needs a lot of efforts. वो चीज जिसको करने में बहुत सारे एफर्ट्स लगे, मेहनत लगे, वो चीज होती है इनक्यूम्बरेंस। वो चीज होती है इनक्यूम्बरेंस जिसको करने में बहुत मेहनत, बहुत एफर्ट्स लगते हैं, ठीक है। कोई प्रॉब्लम? इनक्यूम्बरेंस इनकम से याद रखोगे। इनकम भैया आपकी हो, इसके लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। तो किसी चीज के लिए अगर बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ रही है, आप taking a lot of efforts, तो वो चीज इनक्यूम्बरेंस होती है। सिनोनिम बर्डन हो सकता है, सिनोनिम हो, ऑब्स्टिकल हो सकता है, और एंटोनिम क्या हो सकते हैं इसके? इंसेंटिव। इंसेंटिव क्या चीज होती है जो आपको ऐसे ही मिलती है आपके काम के लिए, दैट इज इंसेंटिव, ठीक है। फ्री कह सकते हो, है ना, वो भी हो सकता है, फ्री भी हो सकता है इसका एंटोनिम, ठीक है, मतलब बिना मेहनत के कोई चीज मिल जाए, सही है। चलिए, एक वर्ड आपकी स्क्रीन पर है, winsome. The word is winsome, और वाइनसम का मतलब ही है आकर्षक, अट्रैक्टिव, ठीक है, आकर्षक कह लीजिए, अट्रैक्टिव कह लीजिए, ये वाइनसम का मतलब होता है। सिनोनिम इसका क्या है? चार्मिंग, ब्यूटीफुल, हैंडसम, प्रिटी, ठीक है, और एंटोनिम है डिस्गस्टिंग। याद कैसे रख सकते हो वाइनसम को? हरनाज संधू ने मिस यूनी विन किया है क्योंकि वो चार्मिंग है। वाइनसम, वाइनसम को आप बेसिकली विन, विन से याद रख सकते हो। विन, विन वही करेगा मिस यूनिवर्स या कोई भी ब्यूटी पेजेंट जो ब्यूटीफुल है, जो चार्मिंग है, ठीक है। वाइनसम, हरनाज संधू ने मिस यूनिवर्स विन किया है क्योंकि वो चार्मिंग है, ठीक है। वाइनसम इज चार्मिंग, आकर्षक, ठीक है, क्लियर। वाइनसम इज ब्यूटीफुल, आकर्षक। नेक्स्ट देखना, एक वर्ड है गेटी। गेटी, गेटी का मतलब होता है खुशी। कैसे, पहले इसकी ट्रिक देखते हैं कि भाई इसको याद कैसे रखा जा सकता है। आइए, इसको याद कैसे रखा जा सकता है। गेटी, कोई भी गाती है तो हैप्पीनेस होती है। खुद सोचो यार, गेटी मतलब गाती, और कोई गा रहा है तो गा के भैया लोगों को खुशी मिलती है, गाकर भी खुशी मिलती है, गाना सुनकर भी खुशी मिलती है।
सिंपल इज दैट। तो गेटी को गाती, और अगर कोई लड़की गा रही है तो मतलब उसको उससे खुशी मिल रही है, राइट? सुनने वालों को भी खुशी मिल रही है और गाने वाले को तो खुशी मिल ही रही है। तो गेटी इज हैप्पीनेस, सही है, ठीक। तो इसके सिनोनिम एंटोनिम देख लेते हैं पहले हम। सिनोनिम होता है हैप्पीनेस, जॉयफुल, जितने भी खुशी से रिलेटेड वर्ड्स हैं, और एंटोनिम हो गया अनहैप्पीनेस, डिप्रेशन, सैडनेस, सलेम, स्यूलन, जितने भी वर्ड्स हैं सैडनेस से रिलेटेड, ठीक है, सिंपल। आइए नेक्स्ट एक वर्ड है हमारे पास, प्लाइट। प्लाइट ट्रिक पहले, प्लाइट का मतलब है दुर्दशा। कैसे ट्रिक है? फ्लाइट से याद रखेंगे, फ्लाइट कैंसिल हो जाने से प्रॉब्लम आती है यार, दुर्दशा हो जाती है। कैंसिल तो फिर भी छोड़ो, अगर डिले हो रही है, कई बार हमारे साथ तो ऐसा हुआ है, लिटरली मेरी एक फ्लाइट छः घंटे डिले थी, मैं छः घंटे सिर्फ बैठी हूँ। मुझे मुंबई जाना था, मुंबई जाने में मुश्किल से डेढ़ घंटा लगता है फ्लाइट से, मुश्किल से डेढ़ घंटा, और मैंने छः घंटे सिर्फ एयरपोर्ट पे बिताए हैं फ्लाइट डिले होने की वजह से। So just imagine, flight delay होने से तो भाई फ्लाइट तो होती ही है, दुर्दशा तो होती ही होती है, ठीक है। इसमें कोई डाउट किसी को? इस तरीके से आप याद रख सकते हैं, प्लाइट इज दुर्दशा। सिनोनिम हो सकता है इसका फिक्स, फिक्स का मतलब प्रॉब्लम, ठीक है, हैजार्डस, प्रेडिकमेंट, ये सारे वर्ड्स हैं दुर्दशा या प्रॉब्लम से related. Antonym delight, pleasure, joy etcetera, इन सब का मतलब है खुशी, हैप्पीनेस, जितने भी पॉजिटिव टर्म्स हैं ये, ये इसके एंटोनिम्स हैं। सही है, सिंपल है। चलिए नेक्स्ट देखा जाए, एक और वर्ड यहाँ पर है मशरूमिंग, और मशरूमिंग का मतलब है कोई चीज बिल्कुल फैल रही है, है ना। ये तो बहुत ही बढ़िया है, इसको याद रखना। मशरूम को एक जगह इकट्ठा कर दिया, एक जगह इकट्ठा करना तो छोड़ो, आप और अच्छी ट्रिक से याद रख सकते हो। मशरूम का पौधा आपने देखा हो कई जगह तो जो मशरूम होते हैं वो तो ऐसे ही उगे रहते हैं, फैल जाते हैं, है ना। थोड़ी सी बारिश वारिश हुई, जमीन नम हुई कि मशरूम ऐसे उगाते हैं, फैल जाते हैं पूरे उस पर। तो मशरूमिंग इस कोई चीज फैल रही है, है ना, कोई चीज स्प्रेड हो रही है, बस फैल रही है, तो मशरूमिंग, ठीक है। इसके सिनोनिम्स क्या क्या हो सकते हैं? इंटेंसिफाई, अक्यूमुलेट, बर्जन, है ना, इसका भी मतलब तेजी से बढ़ना। एंटोनिम है ड्विंडल, ड्विंडल का मतलब कम, रेसीड का मतलब कम होना, ये सारे इसके क्या है, एंटोनिम्स है, ठीक है, राइट। चलिए एक और वर्ड यहाँ पर है एम्पेरिकल। एम्पेरिकल, एम्पेरिकल का मतलब होता है क्या? ऑब्जर्वेशंस पे बेस्ड, ऑब्जर्वेशंस पे बेस्ड, जो चीज रियल वर्ल्ड बेस्ड हो, ऑब्जर्वेशन बेस्ड हो। अब इसको हम याद कैसे रखेंगे? एम्पेरिकल, केमिस्ट्री में एक एम्पेरिकल फॉर्मूला होता है, मतलब फैक्चुअल। ये आपको केमिस्ट्री, केमिस्ट्री में याद है, एम्पेरिकल फॉर्मूला हम हमेशा कैलकुलेशन से निकालते थे, अगर आप में से किसी ने निकाला होगा तो एम्पेरिकल फॉर्मूला। वैसे तो हम लोग उसका फॉर्मूला हम लोग को मतलब पता होता है, बट कुछ कंपाउंड्स के फॉर्मूले हम लोग निकालते थे कैलकुलेट करके, तो वो एम्पिरिकल फॉर्मूला होता था। एम्पिरिकल का मतलब ऑब्जर्वेशन पे बेस्ड है ना। तो आंसर क्या है इसका? Synonym existential, factual, experimental, pragmatic भी आप कह सकते हो, रियलिस्टिक भी कह सकते हो। एंटोनिम है हाइपोथेटिकल, कॉन्जेक्चुरल या फिर विजनरी। कॉन्जेक्चुरल का मतलब बिना देखे सोचे समझे किसी चीज का कंक्लूजन निकाल दिया, ठीक है। और विजनरी हमारे विजन पे बेस्ड, सही है, ठीक है, गुड। फिर एक और वर्ड देखते हैं, लास्ट वर्ड आज का, प्रोवोकेशन। प्रोवोकेशन का मतलब है किसी को प्रोवोक करना, उत्तेजित करना, है ना, भड़काना किसी को, दैट इज प्रोवोकेशन। ट्रिक के, के ये तो पिछले वाले की ही ट्रिक है, आप ट्रिक कैसे इसको लगा, ये गलत खुल गया है ये। प्रोवोकेशन की ट्रिक क्या हो सकती है? वेकेशन में परसों जाएँगे। प्रोवोकेशन, प्रोवोकेशन, वेकेशन में परसों जाएँगे। और अगर आपसे कोई कह देता है, बच्चों से कह दो कि बेटा परसों जाएँगे आज नहीं जाएँगे, तो भड़क जाते हैं ना। पिकनिक का प्लान है, बोला कि नहीं नहीं परसों जाएँगे, वेकेशन पे परसों जाएँगे, तो भड़क जाएगा कोई भी, है ना, कि यार हमने तो प्लानिंग करके रखी थी। तो प्रोवोकेशन, परसों जाएँगे वेकेशन पे, तो सामने वाला तो ऑब्वियसली मूड खराब होगा, भड़केगा। तो प्रोवोकेशन इज भड़कना, ठीक है। सिनोनिम्स है स्पर, एंटाइसमेंट, न्यूजेंस या फिर इंसाइटमेंट, ठीक है। एंटोनिम हो सकता है पैसिफिकेशन। पैसिफिकेशन का मतलब बिल्कुल शांति, या फिर सेटिस्फाइड, कॉन्टेंट, ये भी इसके एंटोनिम्स हो सकते हैं। पहले पाँच वर्ड्स आपकी स्क्रीन पे हैं, देखिए। The word is radical, radical, sabbatical, egotistical, sceptical, fanatical. जल्दी से आंसर बताइए। रेडिकल किसको कहते हैं? जो कट्टर होता है, बहुत एक्सट्रीम व्यूज होते हैं जिसके, ठीक है, बहुत कट्टरता होती है जिसके अंदर, उसको बोला जाता है रेडिकल। कह लो कट्टर। सबैटिकल का मतलब, सबैटिकल वो टाइम पीरियड है जो किसी को अलॉट किया गया है जिससे कि वो स्टडी कर पाए। टीचर्स को या बेसिकली जो एम्प्लॉयज होते हैं उनको पढ़ाई करने के लिए, है ना, कुछ पढ़ने के लिए टाइम दिया जाता है, दैट इज सबैटिकल, ठीक। इगोटिस्टिकल होता है जो अपने को बहुत पसंद करता है, अपना खुद का फेवरेट होता है। और स्केप्टिकल का मतलब शक की, जो हर चीज पे शक करता है। आंसर हो जाएगा फनाटिकल, क्योंकि फनाटिकल का मतलब भी होता है कट्टर, बाइगट, ठीक है। Right answer is option number four. चारों वर्ड्स बिल्कुल क्लियर होने चाहिए आपको। डन। पहले पांच, सॉरी चार नहीं पांच वर्ड्स, ऑल फाइव क्लियर। आगे चले नेक्स्ट पांच, मैं आपको देखो सोल्यूशन के साथ, प्रॉपर मीनिंग्स के साथ दूँगी आपको पीडीएफ, इसलिए टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। अगले पाँच वर्ड्स आपकी स्क्रीन पे हैं, कहता है एक्सपाउंड, पॉसिटी, नोटोरिटी, पार्टिसन, एक्सपैशिएट। जल्दी से बताइए। एक्सपाउंड इज द टर्म, फटाफट से देखो और बताओ।
एक्सपाउंड का मतलब क्या होता है? किसी चीज को एक्सप्लेन करना, दैट इज एक्सपाउंड, एक्सप्लेन करना, ठीक है। हमसे पूछता है इसका क्या, पॉसिटी, नोटोरिटी, पार्टीशन, एक्सपासिएट। डायरेक्शन नहीं है मतलब सिनोनिम ही है, एक्सपैशिएट, ऑप्शन नंबर 4। इसका मतलब भी होता है किसी चीज को एक्सप्लेन करना, दोनों का मतलब है एक्सप्लेन, ठीक है। पार्टीशन का मतलब क्या होता है, एक तरीके से आप कह सकते हैं किसी का पक्ष लेना, किसी चीज को सपोर्ट करना। नोटोरिटी का मतलब क्या है, जो बहुत शैतान है, बदनाम है, नोटोरिटी का मतलब बदनाम, और पॉसिटी का मतलब गरीबी या किसी चीज की कमी, ठीक है। तो पांचों वर्ड्स आपकी स्क्रीन पे हैं, पांचों वर्ड्स के मीनिंग शुड बी क्लियर। ये वही वर्ड्स हैं जो आपके एग्जामिनेशन में आजकल बहुत ज्यादा पूछे जा रहे हैं, ठीक है। कोई स्क्रीनशॉट लेने की जरूरत नहीं है, यहाँ 10 मिनट में सिर्फ आंसर करो कमेंट बॉक्स में, ठीक है। आंसर करिए, क्लास को लाइक कर दीजिए, पूरी पीडीएफ एज इट इज आपके टेलीग्राम पे पहुंच जाएगी फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। चलो नेक्स्ट, हार्टलेस। हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है दोस्तों ये है heartless. Heartless, robust, warm, mild, cruel. एक सेकंड में आंसर कर लोगे। हार्टलेस मतलब निर्दयी, और क्रूअल भी तो निर्दयी होता है। रोबस्ट का मतलब बहुत स्ट्रांग है, वार्म का मतलब जो बहुत लोगों का अच्छे से स्वागत करता है, है ना, वार्म प्यार से, अच्छे से, ठीक है। और माइल्ड का मतलब बहुत हल्का, ना बहुत ज्यादा ना बहुत कम, दैट इज माइल्ड। तो answer will be option number 4, that is cruel, ठीक है। अगले पांच वर्ड्स आपकी स्क्रीन पे है, टाइम देखते हुए चलो भाई, टाइम यहां पर बीतता जा रहा है। अगले पांच वर्ड्स देखो क्या कह रहे हैं आपसे, फीचर, इनएफिकेसी, स्किल, इनफ्लेक्सिबिलिटी। बताइए, किसी काम को करने की आपकी एबिलिटी, आपकी स्किल, है ना, एबिलिटी, स्किल, सक्षमता। फीचर का मतलब क्या होता है? फीचर का मतलब कि कैरेक्टरिस्टिक्स आप कह सकते हो, फीचर, कैरेक्टरिस्टिक, विशेषता। इनएफिकेसी का मतलब इनएफिशिएंसी, की कोई इंसान काम ना कर पाए तो ये उसकी इनएफिकेसी है। फ्लेक्सिबिलिटी का मतलब जो चीज चेंज हो सकती है वो फ्लेक्सिबल है, ये चीज फ्लेक्सिबिलिटी कहलाती है, ठीक है। तो पांचों वर्ड्स की मीनिंग क्लियर है, आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर 3, दैट इज स्किल। डन। चलिए अगला सवाल देखो क्या कहता है। Lying, the word is lying, flaming, stopping, crying या फिर मिसलीडिंग। फटाफट से बता दीजिए जल्दी जल्दी से।
Flaming, stopping, crying, misleading. Lying का मतलब क्या होता है? झूठ बोलना। और मिसलीडिंग का भी तो मतलब है किसी को भटकाना झूठ बोलकर, मिसलीड करना, झूठ बोलकर आप लोगों को मिसलीड ही तो करते हो, ठीक है। फ्लेमिंग का मतलब क्या होता है? कोई चीज जल रही है, फ्लेमिंग। स्टॉपिंग का मतलब रोकना और क्राइंग का मतलब रोना। सारे words clear? Answer is misleading, किसी को भटकाना, ठीक है। नेक्स्ट पांच वर्ड्स आपकी स्क्रीन पे हैं, कन्विंस, डाउटिंग, सबमर्ज, एक्सेप्टिंग या फिर ट्रस्टलेस। तेजी से स्पीड में आंसर करो सारे, बाकियों से पहले आंसर देने की कोशिश करो। बताइए। कन्विंस, अगर कोई इंसान कन्विंस्ड है मतलब मान गया है, मान गया है, स्वीकार कर लिया है उसने, एक्सेप्टिंग, ठीक है। डाउटिंग का मतलब ये शक, इसको शक हो रहा है। सबमर्ज का मतलब डूब जाना, और ट्रस्टलेस का मतलब जिसके अंदर ट्रस्ट नहीं है, भरोसा नहीं है। आंसर हो गया ऑप्शन नंबर थ्री। डन। पांचों वर्ड्स क्लियर? अगले पांच वर्ड्स हैं स्क्रीन पे, कहता है panic, mock, cheer, fright, block. एक सेकंड में जल्दी से बताओ आंसर। Vocabulary आपकी एक सेकंड की ही होती है बॉस, फटाफट से बताइए। पैनिक, पैनिक का मतलब क्या होता है? कोई इंसान पैनिक कर रहा है मतलब बहुत परेशान हो रहा है, ठीक है। फ्राइट का मतलब होता है देखो डर, फियर, है ना। पैनिक कर रहा है, डर रहा है, परेशान हो रहा है, तो आंसर सीधे सीधे हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है। मॉक का मतलब मजाक उड़ाना, चीयर का मतलब किसी को प्रोत्साहित करना, खुश करना, और ब्लॉक का मतलब रोक देना। पांचों वर्ड्स क्लियर, ठीक है। नेक्स्ट पांच वर्ड्स कहते हैं क्या, आपके सामने लिखे हैं, फटाफट से देखिए, मुझे सिमिलर बता देना बस, इनमें से सिमिलर कौन सा है, तभी तो मुझे पता चलेगा। बताओ। Equivocal, the word is equivocal, बताइए। डेफिनेट, सिक्योर, इनसिक्योर। इक्विवोकल का मतलब कंफ्यूजिंग, जो चीज क्लियर नहीं है, मल्टीपल ओपिनियंस हैं, और एग्जैक्टली यही मीनिंग होता है एम्बिग्यूअस का, ठीक है। मल्टीपल मीनिंग्स निकल रहे हैं, कोई चीज क्लियर नहीं है, तो ऐसी चीज को हम क्या कहते हैं? एम्बिग्यूअस। डेफिनेट का मतलब बिल्कुल फिक्स्ड है, श्योर है, तो ये तो एंटोनिम है। सिक्योर का मतलब बिल्कुल सेफ है, एंटोनिम है। एंटोनिम क्या? इनसिक्योर का मतलब है जो चीज सेफ नहीं है, सुरक्षित नहीं है। एक दूसरे के बेसिकली एंटोनिम सिनोनिम्स नहीं है, एक दूसरे के एंटोनिम्स है दोनों वर्ड्स, ठीक है। The right answer is ambiguous, option number four. अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे, पांच words, spike, dig, fall, loses, increases, जल्दी से बताओ।
अगले पाँच वर्ड्स क्या कह रहे हैं ये? स्पाइक, डिग, फॉल, लूजेस या फिर इंक्रीजेस। किसी चीज का अचानक से बढ़ जाना, इसी को तो कहते हैं स्पाइक। अचानक से बढ़ना स्पाइक है तो इंक्रीजेस आंसर हो जाएगा। डिग का मतलब खोदना, फॉल का मतलब गिरना, और लॉसेस का मतलब होता है हार, नुकसान, दैट इज लॉसेस, नुकसान। ठीक है, तो answer is option number 4। बाकी तीनों ही देखो नेगेटिव वर्ड्स थे, है ना? क्लियर है? चलिए अगले पाँच वर्ड्स, मुझे लगता है ये आखिरी पाँच वर्ड्स हैं और आज तो और भी जल्दी हो गए हैं। बताइए, एडवांटेज, बोन, वाइटल, अनफ्रॉक, वेंजेंस, फटाफट से बताएँगे। एडवांटेज का मतलब होता है मेरे दोस्त क्या? फायदा। एडवांटेजेस फायदा, और यही तो बून है, है ना? बून है, फायदा, ब्लेसिंग। ठीक है, वाइटल का मतलब है जो चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अनब्लॉक का मतलब, अनफ्रॉक का मतलब है किसी को हटा देना, डिसमिस कर देना, दैट इज अनफ्रॉक। और वेंजेंस का मतलब क्या होता है? बदले की भावना, बदला, दैट इज वेंजेंस। ठीक है, तो ये थे आखिरी के पाँच वर्ड्स हमारे। ठीक है, आपके सारे 50 वर्ड्स यहाँ पर हो चुके हैं और टाइम अभी भी एक मिनट का बचा हुआ है। तो इतनी स्पीड से 50 वर्ड्स हम यहाँ पर 10 मिनट में कवर अप करते हैं हर दिन फ्रॉम मंडे टू फ्राइडे।